जितनी देर रहना चाहो रहो। ईगोर को पकड़ने आए थे, ईगोर ने तुम्हें पकड़ लिया।
आगे बढ़ो, उठाओ इसे।
नहीं, तुम आगे बढ़ो और उठाओ। बुजुर्गों ने सिखाया है कि बेटा कुछ भी करना, लड़कियों की कोई बात कभी मत मानना।
कहीं डर तो नहीं गए?
नहीं।
तब तो मुझे कुछ ज्यादा ही कोशिश करनी होगी।
देखा, तुम्हारी बात मानी होती तो।
उठाओ उसे, उठाओ उसे।
ओ, ओ, कर,
जल्दी करो, जल्दी करो। जाओ, जाओ।
जब तक जाने को ना कहूँ नहीं जा सकती। भाग जाओ कार्ल। जाओ देखो, अपनी आखिरी सांसें गिनना शुरू करो आना।
यहाँ क्या कर रहे हो? अपना इलाज तलाशो।
मेरे दोस्त मेरे लिए इलाज ढूंढ रहे हैं।
दोस्त,
हाँ दोस्त, तुम्हें चाहिए क्या? थोड़ी तकलीफ होगी तुम्हें,
दर्द सहने की आदत पड़ गई है मुझे।
इससे पता चलता है तुम जिंदा हो।
तो यह कहानी शुरू होती जहां पर हम एक डॉक्टर को देखते हैं जो कि ड्रैकुला की हेल्प से एक मरी हुई लाश को जिंदा करता है, यानी कि इसको जिंदा करने में डॉक्टर की साइंस और ड्रैकुला की मैजिकल पावर्स हैं। यह जिंदा होने वाला आदमी बिल्कुल एक मॉन्स्टर है। दूसरी तरफ उस लोकल गांव के लोगों को पता चलता है कि डॉक्टर कुछ ऐसा कर रहा है, इसलिए वो सब लोग उस डॉक्टर और उस मॉन्स्टर को मारने के लिए उस किले की तरफ जा रहे होते हैं। अंदर की तरफ डॉक्टर बहुत खुश होता है कि उसने बहुत अच्छी चीज इन्वेंट की है, लेकिन ड्रैकुला बताता है कि वो उसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करेगा, यानी कि अपने ऑब्जेक्टिव्स के लिए इस्तेमाल करेगा जो कि बहुत खतरनाक होने वाले हैं। इस चीज़ को देखते हुए डॉक्टर ड्रैकुला को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ड्रैकुला रुकने वाला नहीं था और वो उस डॉक्टर को मार देता है और उसी वक्त वो मॉन्स्टर भी उठ जाता है और अपने बनाने वाले डॉक्टर को उठाकर उस किले से बाहर भागने लगता है और बाहर भागते भागते वो मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर एक विंडमिल के अंदर चला जाता है। अब हम डॉक्टर के असिस्टेंट को भी देखते हैं जो कि बेसिकली ड्रैकुला से मिला होता है। वो तमाम लोगों को बताता है कि वह मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर उस विंडमिल में गया है, तुम लोग उधर जाओ, और वह सब लोग उसे विंडमिल की तरफ बढ़ने लग जाते हैं। ये सब गांव के लोग उस विंडमिल को आग लगा देते हैं, जिसकी वजह से वो मॉन्स्टर और डॉक्टर वहीं पर मर जाते हैं। और इतनी ही देर में ड्रैकुला अपने उड़ने वाली फॉर्म में आ जाता है, यानी कि ड्रैकुला उड़ भी सकता है। और इसी के साथ इसकी तीन वाइफ होती हैं, वो उसी जगह पर आ जाती है जहां पर वो मॉन्स्टर मरा होता है। ड्रैकुला बहुत उदास होता है, बहुत नाराज होता है, बहुत सैड होता है और उसकी वाइफ रो रही होती है। उस मॉन्स्टर को बचा नहीं पता और मॉन्स्टर को क्यों बचाना चाहता था, इस चीज का मकसद कुछ ही देर में हमें क्लियर होने लगेगा। अब कहानी एकदम से एक साल बाद की दिखाई जाती है। यहाँ पर हम अपने मेन कैरेक्टर van Helsing को देखते हैं जो कि एक मॉन्स्टर स्लेयर है, यानी कि मॉन्स्टर्स को पकड़ता है और उन्हें मारता है। और यहाँ पर Van Helsing एक मॉन्स्टर को पकड़ने के लिए आया होता है, लेकिन वो मॉन्स्टर उस पर अटैक करता है। Van Helsing भी उससे लड़ता है। खैर लड़ाई के आखिर में वो मॉन्स्टर बिल्डिंग से गिर के नीचे मारा जाता है और उसको मारने के बाद ये अपने मूल के एक चर्च में वापस आ जाता है। यहाँ पर यह प्रिस्ट से मिलता है, यानी कि पादरी से मिलता है। यह पादरी एक ऐसे ऑब्जेक्टिव पर कम कर रहे होते हैं जिनका मकसद शैतानों को मारना है और Van Helsing इन्हीं के लिए काम कर रहा होता है।
ये प्रीस्ट बेसिकली van Helsing को बताता है कि ट्रांसल्वेनिया में मौजूद ड्रैकुला को तुम्हारा मारना नेक्स्ट मिशन है और ये ड्रैकुला बेसिकली तमाम शैतानों का बादशाह है, उनका राजा है। इसके अलावा प्रीस्ट ये भी बताता है कि एक लड़की एना और उसका भाई ट्रांसिल्वेनिया में ड्रैकुला को मरने की हर वक्त कोशिश करते रहते हैं, लेकिन वो बहुत बहादुर है, बहुत खतरनाक है, इन लोगों की एफर्ट्स काफी नहीं है, तुम्हें जाके उनकी हेल्प करनी पड़ेगी। और इस लड़की एना का खानदान पिछले 400 साल से ड्रैकुला के खिलाफ लड़ रहे हैं, उसको मारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कामयाब नहीं हुए और अब इनके खानदान में सिर्फ एना और उसका भाई ही रह गया है। Van Helsing इस ऑब्जेक्टिव को सिलेक्ट कर लेता है और वो इस मिशन के लिए मान जाता है। यहाँ पर Van Helsing एक दूसरे प्रीस्ट से मिलता है जो कि उसे डिफरेंट हथियार देता है, डिफरेंट वेपन्स देता है, जिसमें Van Helsing को सबसे ज्यादा अच्छी एक क्रॉस वो लगती है। एक तीर की तरह Van Helsing आखिरकार उसे भी माना कर अपने साथ ले जाने के लिए तैयार कर लेता है। यानी अब सफर में Van Helsing और यह जूनियर प्रीस्ट दोनों जाएंगे। दूसरी तरफ आना और उसका भाई जो कि ड्रैकुला के दुश्मन होते हैं, वो यहाँ पर एक वेयर वुल्फ को पकड़ने के लिए ट्रैप बिछाते हैं, यानी कि एक भेड़ियों को पकड़ रहे हैं, लेकिन काफी लड़ाई के बावजूद भी वो उसमें कामयाब नहीं होते। वो काफी कोशिश तो करते हैं, लेकिन जब वो भेड़िया एन को मरने लगता है तो उसका भाई उसे हटा के उस वुल्फ का शिकार करने लगता है, लेकिन वो भेड़िया उसको ऊपर जंप लगता है और वो भेड़िया और एना का भाई पानी में जाकर गिर जाते हैं। और यहाँ पर एना बहुत उदास हो जाती है, रोने लगती है, क्योंकि ऐसा दिखाया जाता है जैसे कि उसका भाई मारा गया है। कुछ दिन बाद Van Helsing ट्रांसिल्वेनिया में पहुंच जाता है। यहाँ पर गांव वाले इसको पसंद नहीं करते, लेकिन उतनी ही देर में ड्रैकुला के तीनों वाइफ्स इस गांव पर अटैक कर देती, क्योंकि यहाँ पर एना भी मौजूद होती है और ड्रैकुला की वाइफ्स एना को पढ़कर उसका खून पीना चाहती हैं। यह सब देखते हुए Van Helsing भी इन ड्रैकुला वाइफ से लड़ने लगता है। यहाँ पर बेस्ट फाइटिंग सीन दिखाए गए हैं। Van Helsing के लिए उनको मारना इतना आसान नहीं था, लेकिन आखिरकार वो अपनी क्रॉसबो से एक वाइफ को तीर मार देता है, जिसकी वजह से एक वाइफ वहीं पर मर जाती है, जिसको देखकर बाकी दो वाइफ डर जाती है और वहां से भाग जाती है। जब एना देखती है कि ड्रैकुला की वाइफ ने उसके गांव वालों पर अटैक किया तो उसका इरादा और भी पक्का हो जाता है और वो ड्रैकुला को अकेले ही मरने जा रही होती है। Van Helsing स्मार्ट था, उसे पता था कि ये अगर गई तो की जान को खतरा होगा और वो उसको वहीं पर बेहोश कर देता है ताकि उसको प्रोटेक्ट किया जा सके। एना जब बेहोशी से जगती है तो वहां पर वो एक भेड़ियों को देखती है जो उसे पर अटैक कर देता है और यहीं पर हमें रिवील होता है कि वो भेड़िया और कोई नहीं उसी का भाई था, क्योंकि स्टोरी में जब हम थोड़ा सा पीछे जाते हैं तो वो भेड़िया जो उसके भाई पर जिसने अटैक किया था वो इसको पहाड़ से नीचे गिरते हुए काट लेता है। अब क्योंकि वो एक वेयर वुल्फ था और वेयर वुल्फ की निशानी ये होती है, वो जिसको काटता है वह इंसान भी वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि आधा इंसान और आधा भेड़िया। अब एना का भाई आधा इंसान और आधा भेड़िया बन चुका है और वो एना को बताता है कि वो ड्रैकुला की सीक्रेट्स के बारे में जानता है कि वो क्या करने वाला है और सिर्फ उसी के पास मेरा इलाज है जिसकी वजह से मैं ड्रैकुला के काबू में हूँ। इतनी देर में van Helsing वहां आ जाता है और उसे मरने की कोशिश करता है, लेकिन एना का भाई दोबारा से भेड़िया बन जाता है और वो वहां से भाग जाता है। ये दोनों एन के भाई का पीछा करके एक ऐसी जगह पर पहुंचने हैं जहां पर ड्रैकुला का सीक्रेट रिवील हो जाता है कि वहां पर बहुत ज्यादा एग्स है, जिसकी मदद से ड्रैकुला अपने हजारों लाखों ऑफ स्प्रिंग्स पैदा करना चाहता है, यानी कि अपने बच्चे पैदा करना चाहता है ताकि उसकी आर्मी बढ़ सके, उसकी जनरेशन बढ़ सके और इस मकसद के लिए उसे बहुत ज्यादा हाई एनर्जी चाहिए ताकि वो बच्चे पैदा हो सके। एना के भाई को ड्रैकुला ने अपने काबू में किया हुआ ताकि उसकी बॉडी की एनर्जी से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सके और वो कुछ बच्चों को जिंदा भी कर लेता है और ये बच्चे जिंदा होते ही गांव की तरफ जाते हैं ताकि लोगों का खून पी सके। दूसरी तरफ यहाँ पर फर्स्ट टाइम van Helsing और ड्रैकुला का आमना सामना होता है, लेकिन Van Helsing मौका देखकर एना को ड्रैकुला ने बेसिकली एना के भाई को अपने एक्सपेरिमेंट के लिए इस्तेमाल किया होता है, क्योंकि उसके अंदर भेड़िए यानी वेयर वुल्फ की भी ताकत है, लेकिन यह ताकत इतनी काफी नहीं होती ड्रैकुला के लाखों बच्चों को वो पैदा कर सके और ड्रैकुला का एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता है, बल्कि जो थोड़े बहुत बच्चे उसके निकले भी हुए थे वो भी वहीं पर मर जाते हैं और एक बार फिर से ड्रैकुला को हार का मुंह देखना पड़ता है। Van Helsing और एना भागते हुए एक विंडमिल की तरफ आ जाते हैं। ये वही विंडमिल थी जो शुरू में दिखाएंगे थी वर्टिकल बार, जहां पर मॉन्स्टर वो डॉक्टर मरे थे। अब जब ये दोनों अंदर आते हैं तो देखते हैं कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है। वो मॉन्स्टर उन्हें कहता है कि मुझे मार दो, क्योंकि अगर मुझे छोड़ा गया और मैं ड्रैकुला के हाथ लग गया वो मेरे जरिए अपने बच्चे जिंदा कर लेगा और सिर्फ एक मैं ही ऐसा सोर्स हूँ जिसकी वजह से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सकता है, क्योंकि मेरे अंदर इतनी पावर और एनर्जी है, ये ड्रैकुला मेरे अलावा किसी भी और तरीके से अपने बच्चों को जिंदा नहीं कर सकता, तो मुझे मार दो। लेकिन van Helsing उसे नहीं मारता क्योंकि वो ऑब्जर्व करता है कि यह एक अच्छा मॉन्स्टर है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता और यह अभी भी सेड है क्योंकि इसके फादर को यानी कि उसे साइंटिस्ट को मार दिया गया था और ये मास्टर उसे अभी भी मिस करता है। इनकी सब बातें वेयर वुल्फ भी सुन रहा होता है, यानी कि एना का भाई ड्रैकुला के लिए काम कर रहा है, तो वो ये सारी बातें जाकर ड्रैकुला को बता देता है कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है, तुम उसे मॉन्स्टर की हेल्प से अपने बच्चों को जिंदा कर सकते हो, लेकिन मुझे ठीक करने का क्योर तुम्हें देना होगा ताकि मैं फिर से इंसान बन सकूं। दूसरी तरफ एना मॉन्स्टर को मारना चाह रही होती है, लेकिन van Helsing उसको रोक देता है। वो कहता है कि मैं इसे अपने मुल्क लेकर जाऊंगा जहां पर यह सेफ रहेगा और ड्रैकुला इसको अपने एक्सपेरिमेंट के लिए कभी भी इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। और ये सब लोग उसे मॉन्स्टर को एक करेज में बिठाकर चलने लगते हैं। रास्ते में जाते हुए ड्रैकुला की दो वाइफ इन सब पर अटैक कर देते हैं। यह बहुत लड़ते हैं, लेकिन इन्हें पहले से मालूम था कि हम पर रास्ते पर अटैक हो सकता है, इसलिए इन्होंने एक ट्रैप भी बिछाया होता है और इसी ट्रैप में आकर ड्रैकुला की एक दूसरी वाइफ भी मारी जाती है। और इसी वक्त एना का भाई वेयर वोल्फ भी इन पर अटैक कर देता है। Van Helsing लड़ाई में उसे मार तो देता है, लेकिन वो उसे काट लेता है। और देखते ही देखते ड्रैकुला की तीसरी वाइफ एना को उठाकर उड़ जाती है और वो कहती है कि अगर तुम्हें एना चाहिए तो इस मॉन्स्टर को तुम्हें हमारे हवाले करना होगा। Van Helsing इसके लिए तैयार हो जाता है और वो कहते हैं कि ठीक है, हम सौदा ऐसी जगह पर करेंगे जहां पर बहुत ज्यादा लोग होंगे। अब ये एक फेस्टिवल में पहुंच जाते हैं जहां पर इनकी डील होनी थी और यहाँ आने से पहले Van Helsing उसे मॉन्स्टर को कहीं छुपा कर आता है ताकि वो सेफ रहे। इस फेस्टिवल के अंदर Van Helsing काफी मुश्किल के बाद एना को यहाँ से बचाकर भागकर ले जाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला का असिस्टेंट मॉन्स्टर को पढ़कर उधर ले आता है। हालांकि Van Helsing ने तो उसको छुपा दिया था, लेकिन किसी तरह वो लोग उसको ढूंढ लेते हैं और वो उसको पकड़ कर ले आते हैं। उसे मॉन्स्टर को बोट पर बिठाकर लेकर जा रहे होते हैं। Van Helsing उनका पीछा करता है, लेकिन वो नाकामयाब रहता है, यानी कि उसको सक्सेस नहीं मिलती। और यहाँ पर Van Helsing पर भेड़िया हावी होने लगता है, उसके आसार नजर आने लगते हैं, उसके सिम्टम्स नजर आने लगते हैं, लेकिन वो अभी मुकम्मल तौर पर भेड़िया नहीं बना होता।
क्योंकि वेयर वोल्फ बनने के लिए यानी भेड़िया करने के लिए चांद का होना जरूरी है, चांदनी रात का, और अभी चांद उतना नहीं निकाला होता, लेकिन दो ही दिन में फुल मून है, यानी कि चौधरी का चांद, और वो मुकम्मल तौर पर भेड़िया उसे दिन बन जाएगा। इसके बाद ये सब लोग एना के महल में आ जाते हैं, जहां पर वो एक दीवार को देखते हैं। है ना इन सबको बताती है कि हमारे आंसेस्टर्स इस दीवार को बार बार देखा करते द शायद ड्रैकुला तक पहुंचने का ये कोई सीक्रेट या खुफिया रास्ता है। Van Helsing उस दीवार को देख रहा होता है और नीचे देखता है कि एक उसका कवर फटा हुआ है। उसको देखकर उसे ख्याल आता है कि जब मैं अपने मुल्क से निकल रहा था तब सीनियर प्राइस ने उसे कागज का टुकड़ा दिया था। उस कागज के टुकड़े को उसे दरवाजे पर लगता है तो वो दरवाजा खुल जाता है और वो सीधा ड्रैकुला के महल में इंटर हो जाते हैं। यहाँ पर वह ड्रैकुला के असिस्टेंट को पकड़ लेते हैं और मॉन्स्टर को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वह नाकाम रहते हैं। मॉन्स्टर यहाँ पर जाते जाते बताता है कि van Helsing तुम्हारे भेड़िए बनने का इलाज सिर्फ ड्रैकुला के पास है, उसके पास एक ऐसा वेनम है जो तुमने हासिल कर लिया और खुद को लगा लिया तो तुम इंसान बन जाओगे और तुम कभी भेड़िया नहीं बनोगे। पर वो वेनम ड्रैकुला ने अपने पास इसलिए रखा हुआ है क्योंकि उसको सिर्फ भेड़िया ही मार सकता है, इसीलिए ड्रैकुला ने वो इलाज संभल कर रखा हुआ है ताकि कोई भेड़िया उसे पर अटैक करने आए तो वो उसको इंजेक्शन लगाकर दोबारा से इंसान बना दे। इसलिए सेफ साइट के लिए ड्रैकुला ने वो इलाज अपने पास रखा हुआ है। इसके बाद Van Helsing जाता है मॉन्स्टर को ढूंढने के लिए। जब के के एना और वो जूनियर प्राइस उस इंजेक्शन को ढूंढने जाते हैं जिसमें Van Helsing का इलाज है, उन्हें वो इंजेक्शन तो मिल जाता है, लेकिन ड्रैकुला का असिस्टेंट उन्हें वहां पर बंद करके भाग जाता है। यहाँ पर ड्रैकुला की तीसरी वाइफ भी आ जाती है जो इन पर अटैक करती है, लेकिन एना और वो जूनियर प्रीस्ट इसका मुकाबला करते हुए वहां से भाग जाते हैं। लेकिन ड्रैकुला की वाइफ इतनी आसानी से इनका पीछा नहीं छोड़ती और इन सब के दरमियान लड़ाई जारी रहती है। जबकि दूसरी तरफ मॉन्स्टर पर एक एक्सपेरिमेंट हो रहा होता है ताकि ड्रैकुला के बच्चों को जगाया जा सके, दोबारा से जिंदा किया जा सके। यहाँ पर Van Helsing मॉन्स्टर को छुड़ाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला की नजर उस पर पड़ जाती है और वो Van Helsing को नीचे गिरा देता है। दूसरी तरफ वो मॉन्स्टर एक बिजली के झटका से आजाद हो जाता है और वो नीचे गिरने लगता है और हम सीधा जाकर ड्रैकुला की वाइफ के ऊपर जाकर गिरता है जो कि एना को तकरीबन मारने ही वाली थी। मॉन्स्टर के ऊपर गिरने से इसकी तीसरी वाइफ भी मारी जाती है। आज पूरे चांद की रात है और Van Helsing एक इंसान से एक वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि भेड़िया बन जाता है, जो दिखने में काफी डरावना और बहुत ताकतवर है। Van Helsing भेड़िया की शक्ल में ड्रैकुला से लड़ने लगता है।
ड्रैकुला भी अपने वैम्पायर की मुकम्मल ताकत में है। ये दोनों आपस में काफी देर लड़ते हैं। कभी तो ड्रैकुला Van Helsing को मार रहा होता है तो कभी Van Helsing ड्रैकुला को, लेकिन आखिरकार Van Helsing उसकी गर्दन पर काट देता है, जिसकी वजह से ड्रैकुला वहीं पर मारा जाता है। और उसके मरते ही ड्रैकुला के जितने बच्चे थे जिनको वो जिंदा करना चाहता था वो सारे भी मर जाते हैं। एना देखती है कि Van Helsing भेड़िया बन चुका है, क्योंकि एना के पास वो इंजेक्शन था जिसे वो उसे ठीक कर सकती थी, तो वह उसे लगाने की कोशिश करती है। लेकिन Van Helsing समझता है कि उसके लिए कोई खतरा है और गलती से यह भेड़िया एना पर हमला कर देता है। एना वहीं पर मार जाती है, यानी कि एना को Van Helsing ने ही मार दिया, लेकिन मरते मरते एना ने वो इंजेक्शन लगा दिया था, जिसकी वजह से थोड़ी देर में Van Helsing दोबारा से इंसान बनता है और अपनी गलती पे बहुत पछताते हैं। एना को पकड़ के बहुत रोता है, उसने ये क्या कर दिया, ये एक सैड मोमेंट है। इसके बाद यह सब समंदर के किनारे जाते हैं और एना की डेड बॉडी को आग लगा देते हैं और उसी की थोड़ी देर बाद Van Helsing आसमान की तरफ देखते हैं, जहां पे बादलों में उसे एना दिखाई देती है, जो कि मुस्कुरा रही होती है, बहुत खुश लग रही होती है। और Van Helsing भी उसको देखकर मुस्कुराता है, जैसे कि एना को सब कुछ मिल गया हो, जैसे वो अपने पेरेंट्स के साथ जाकर मिल गई हो। और यहीं पे Van Helsing की स्माइल के साथ यह मूवी भी एंड हो जाती है। Thank you for watching.
जितनी देर रहना चाहो रहो, इगोर को पकड़ने आए थे, इगोर ने तुम्हें पकड़ लिया।
आगे बढ़ो, उठाओ इसे।
नहीं, तुम आगे बढ़ो और उठाओ। बुजुर्गों ने सिखाया है कि बेटा कुछ भी करना, लड़कियों की कोई बात कभी मत मानना।
कहीं डर तो नहीं गए?
नहीं।
तब तो मुझे कुछ ज्यादा ही कोशिश करनी होगी।
देखा, तुम्हारी बात मानी होती तो।
उठाओ उसे, उठाओ उसे।
ओ, ओ, कर,
जल्दी करो, जल्दी करो। जाओ, जाओ।
जब तक जाने को ना कहो नहीं जा सकती। भाग जाओ कार्ल, जाओ देखो, अपनी आखिरी सांसें गिनना शुरू करो आना।
यहाँ क्या कर रहे हो? अपना इलाज तलाशो।
मेरे दोस्त मेरे लिए इलाज ढूंढ रहे हैं।
दोस्त,
हाँ दोस्त, तुम्हें चाहिए क्या? थोड़ी तकलीफ होगी तुम्हें।
दर्द सहने की आदत पड़ गई है मुझे।
इससे पता चलता है तुम जिंदा हो।
तो यह कहानी शुरू होती जहां पर हम एक डॉक्टर को देखते हैं जो कि ड्रैकुला की हेल्प से एक मरी हुई लाश को जिंदा करता है, यानी कि इसको जिंदा करने में डॉक्टर की साइंस और ड्रैकुला की मैजिकल पावर्स हैं। यह जिंदा होने वाला आदमी बिल्कुल एक मॉन्स्टर है। दूसरी तरफ उस लोकल गांव के लोगों को पता चलता है कि डॉक्टर कुछ ऐसा कर रहा है, इसलिए वो सब लोग उस डॉक्टर और उस मॉन्स्टर को मारने के लिए उस किले की तरफ जा रहे होते हैं। अंदर की तरफ डॉक्टर बहुत खुश होता है कि उसने बहुत अच्छी चीज इन्वेंट की है, लेकिन ड्रैकुला बताता है कि वो उसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करेगा, यानी कि अपने ऑब्जेक्टिव्स के लिए इस्तेमाल करेगा जो कि बहुत खतरनाक होने वाले हैं। इस चीज को देखते हुए डॉक्टर ड्रैकुला को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ड्रैकुला रुकने वाला नहीं था और वो उस डॉक्टर को मार देता है और उसी वक्त वो मॉन्स्टर भी उठ जाता है और अपने बनाने वाले डॉक्टर को उठाकर उस किले से बाहर भागने लगता है और बाहर भागते भागते वो मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर एक विंडमिल के अंदर चला जाता है। अब हम डॉक्टर के असिस्टेंट को भी देखते हैं जो कि बेसिकली ड्रैकुला से मिला होता है। वो तमाम लोगों को बताता है कि वह मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर उस विंडमिल में गया है, तुम लोग उधर जाओ, और वह सब लोग उसे विंडमिल की तरफ बढ़ने लग जाते हैं। ये सब गांव के लोग उस विंडमिल को आग लगा देते हैं, जिसकी वजह से वो मॉन्स्टर और डॉक्टर वहीं पर मर जाते हैं। और इतनी ही देर में ड्रैकुला अपने उड़ने वाली फॉर्म में आ जाता है, यानी कि ड्रैकुला उड़ भी सकता है।
और इसी के साथ इसकी तीन वाइफ होती हैं, वो उसी जगह पर आ जाती है जहां पर वो मॉन्स्टर मरा होता है। ड्रैकुला बहुत उदास होता है, बहुत नाराज होता है, बहुत सैड होता है और उसकी वाइफ रो रही होती है। उस मॉन्स्टर को बचा नहीं पता और मॉन्स्टर को क्यों बचाना चाहता था, इस चीज का मकसद कुछ ही देर में हमें क्लियर होने लगेगा। अब कहानी एकदम से एक साल बाद की दिखाई जाती है। यहाँ पर हम अपने मेन कैरेक्टर van Helsing को देखते हैं जो कि एक मॉन्स्टर स्लेयर है, यानी कि मॉन्स्टर्स को पकड़ता है और उन्हें मारता है। और यहाँ पर Van Helsing एक मॉन्स्टर को पकड़ने के लिए आया होता है, लेकिन वो मॉन्स्टर उस पर अटैक करता है। Van Helsing भी उससे लड़ता है। खैर लड़ाई के आखिर में वो मॉन्स्टर बिल्डिंग से गिर के नीचे मारा जाता है और उसको मारने के बाद ये अपने मूल के एक चर्च में वापस आ जाता है। यहाँ पर यह प्रिस्ट से मिलता है, यानी कि पादरी से मिलता है। यह पादरी एक ऐसे ऑब्जेक्टिव पर कम कर रहे होते हैं जिनका मकसद शैतानों को मारना है और Van Helsing इन्हीं के लिए काम कर रहा होता है। ये प्रीस्ट बेसिकली Van Helsing को बताता है कि ट्रांसिल्वेनिया में मौजूद ड्रैकुला को तुम्हारा मारना नेक्स्ट मिशन है और ये ड्रैकुला बेसिकली तमाम शैतानों का बादशाह है, उनका राजा है। इसके अलावा प्रीस्ट ये भी बताता है कि एक लड़की एना और उसका भाई ट्रांसिल्वेनिया में ड्रैकुला को मरने की हर वक्त कोशिश करते रहते हैं, लेकिन वो बहुत बहादुर है, बहुत खतरनाक है, इन लोगों की एफर्ट्स काफी नहीं है, तुम्हें जाके उनकी हेल्प करनी पड़ेगी। और इस लड़की एना का खानदान पिछले 400 साल से ड्रैकुला के खिलाफ लड़ रहे हैं, उसको मारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कामयाब नहीं हुए और अब इनके खानदान में सिर्फ एना और उसका भाई ही रह गया है। Van Helsing इस ऑब्जेक्टिव को सिलेक्ट कर लेता है और वो इस मिशन के लिए मान जाता है। यहाँ पर Van Helsing एक दूसरे प्रीस्ट से मिलता है जो कि उसे डिफरेंट हथियार देता है, डिफरेंट वेपन्स देता है, जिसमें Van Helsing को सबसे ज्यादा अच्छी एक क्रॉस वो लगती है। एक तीर की तरह Van Helsing आखिरकार उसे भी माना कर अपने साथ ले जाने के लिए तैयार कर लेता है। यानी अब सफर में Van Helsing और यह जूनियर प्रीस्ट दोनों जाएंगे। दूसरी तरफ आना और उसका भाई जो कि ड्रैकुला के दुश्मन होते हैं, वो यहाँ पर एक वेयर वुल्फ को पकड़ने के लिए ट्रैप बिछाते हैं, यानी कि एक भेड़ियों को पकड़ रहे हैं, लेकिन काफी लड़ाई के बावजूद भी वो उसमें कामयाब नहीं होते। वो काफी कोशिश तो करते हैं, लेकिन जब वो भेड़िया एन को मरने लगता है तो उसका भाई उसे हटा के उस वुल्फ का शिकार करने लगता है, लेकिन वो भेड़िया उसको ऊपर जंप लगता है और वो भेड़िया और एना का भाई पानी में जाकर गिर जाते हैं। और यहाँ पर एना बहुत उदास हो जाती है, रोने लगती है क्योंकि ऐसा दिखाया।
जाता है जैसे कि उसका भाई मारा गया है। कुछ दिन बाद van Helsing ट्रांसल्वेनिया में पहुंच जाता है। यहाँ पर गांव वाले इसको पसंद नहीं करते, लेकिन उतनी ही देर में ड्रैकुला के तीनों वाइफ्स इस गांव पर अटैक कर देती क्योंकि यहाँ पर एना भी मौजूद होती है और ड्रैकुला की वाइफ्स एना को पढ़कर उसका खून पीना चाहती हैं। यह सब देखते हुए Van Helsing भी इन ड्रैकुला वाइफ से लड़ने लगता है। यहाँ पर बेस्ट फाइटिंग सीन दिखाए गए हैं। Van Helsing के लिए उनको मारना इतना आसान नहीं था, लेकिन आखिरकार वो अपनी क्रॉसबो से एक वाइफ को तीर मार देता है, जिसकी वजह से एक वाइफ वहीं पर मर जाती है, जिसको देखकर बाकी दो वाइफ डर जाती है और वहां से भाग जाती है। जब एना देखती है कि ड्रैकुला की वाइफ ने उसके गांव वालों पर अटैक किया तो उसका इरादा और भी पक्का हो जाता है और वो ड्रैकुला को अकेले ही मरने जा रही होती है। Van Helsing स्मार्ट था, उसे पता था कि ये अगर गई तो की जान को खतरा होगा और वो उसको वहीं पर बेहोश कर देता है ताकि उसको प्रोटेक्ट किया जा सके। एना जब बेहोशी से जगती है तो वहां पर वो एक भेड़ियों को देखती है जो उसे पर अटैक कर देता है और यहीं पर हमें रिवील होता है कि वो भेड़िया और कोई नहीं उसी का भाई था, क्योंकि स्टोरी में जब हम थोड़ा सा पीछे जाते हैं तो वो भेड़िया जो उसके भाई पर जिसने अटैक किया था वो इसको पहाड़ से नीचे गिरते हुए काट लेता है। अब क्योंकि वो एक वेयर वुल्फ था और वेयर वुल्फ की निशानी ये होती है, वो जिसको काटता है वह इंसान भी वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि आधा इंसान और आधा भेड़िया। अब एना का भाई आधा इंसान और आधा भेड़िया बन चुका है और वो एना को बताता है कि वो ड्रैकुला की सीक्रेट्स के बारे में जानता है कि वो क्या करने वाला है और सिर्फ उसी के पास मेरा इलाज है जिसकी वजह से मैं ड्रैकुला के काबू में हूँ। इतनी देर में Van Helsing वहां आ जाता है और उसे मरने की कोशिश करता है, लेकिन एना का भाई दोबारा से भेड़िया बन जाता है और वो वहां से भाग जाता है। ये दोनों एन के भाई का पीछा करके एक ऐसी जगह पर पहुंचने हैं जहां पर ड्रैकुला का सीक्रेट रिवील हो जाता है कि वहां पर बहुत ज्यादा एग्स है, जिसकी मदद से ड्रैकुला अपने हजारों लाखों ऑफ स्प्रिंग्स पैदा करना चाहता है, यानी कि अपने बच्चे पैदा करना चाहता है ताकि उसकी आर्मी बढ़ सके, उसकी जनरेशन बढ़ सके और इस मकसद के लिए उसे बहुत ज्यादा हाई एनर्जी चाहिए ताकि वो बच्चे पैदा हो सके। एना के भाई को ड्रैकुला ने अपने काबू में किया हुआ ताकि उसकी बॉडी की एनर्जी से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सके और वो कुछ बच्चों को जिंदा भी कर लेता है और ये बच्चे जिंदा होते ही गांव की तरफ जाते हैं ताकि लोगों का खून पी सके। दूसरी तरफ यहाँ पर फर्स्ट टाइम Van Helsing और ड्रैकुला का आमना सामना होता है, लेकिन Van Helsing मौका देखकर एना को ड्रैकुला ने बेसिकली एना के भाई को अपने एक्सपेरिमेंट के लिए इस्तेमाल किया होता है।
क्योंकि उसके अंदर भेड़िए यानी वेयर वुल्फ की भी ताकत है, लेकिन यह ताकत इतनी काफी नहीं होती ड्रैकुला के लाखों बच्चों को वो पैदा कर सके और ड्रैकुला का एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता है, बल्कि जो थोड़े बहुत बच्चे उसके निकले भी हुए थे वो भी वहीं पर मर जाते हैं और एक बार फिर से ड्रैकुला को हार का मुंह देखना पड़ता है। Van Helsing और एना भागते हुए एक विंडमिल की तरफ आ जाते हैं। ये वही विंडमिल थी जो शुरू में दिखाएंगे थी वर्टिकल बार, जहां पर मॉन्स्टर वो डॉक्टर मरे थे। अब जब ये दोनों अंदर आते हैं तो देखते हैं कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है। वो मॉन्स्टर उन्हें कहता है कि मुझे मार दो, क्योंकि अगर मुझे छोड़ा गया और मैं ड्रैकुला के हाथ लग गया वो मेरे जरिए अपने बच्चे जिंदा कर लेगा और सिर्फ एक मैं ही ऐसा सोर्स हूँ जिसकी वजह से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सकता है, क्योंकि मेरे अंदर इतनी पावर और एनर्जी है। ये ड्रैकुला मेरे अलावा किसी भी और तरीके से अपने बच्चों को जिंदा नहीं कर सकता, तो मुझे मार दो। लेकिन van Helsing उसे नहीं मारता क्योंकि वो ऑब्जर्व करता है कि यह एक अच्छा मॉन्स्टर है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता और यह अभी भी सेड है क्योंकि इसके फादर को यानी कि उसे साइंटिस्ट को मार दिया गया था और ये मास्टर उसे अभी भी मिस करता है। इनकी सब बातें वेयर वुल्फ भी सुन रहा होता है, यानी कि एना का भाई ड्रैकुला के लिए काम कर रहा है, तो वो ये सारी बातें जाकर ड्रैकुला को बता देता है कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है, तुम उसे मॉन्स्टर की हेल्प से अपने बच्चों को जिंदा कर सकते हो, लेकिन मुझे ठीक करने का क्योर तुम्हें देना होगा ताकि मैं फिर से इंसान बन सकूं। दूसरी तरफ एना मॉन्स्टर को मारना चाह रही होती है, लेकिन van Helsing उसको रोक देता है। वो कहता है कि मैं इसे अपने मुल्क लेकर जाऊंगा जहां पर यह सेफ रहेगा और ड्रैकुला इसको अपने एक्सपेरिमेंट के लिए कभी भी इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। और ये सब लोग उसे मॉन्स्टर को एक करेज में बिठाकर चलने लगते हैं। रास्ते में जाते हुए ड्रैकुला की दो वाइफ इन सब पर अटैक कर देते हैं। यह बहुत लड़ते हैं, लेकिन इन्हें पहले से मालूम था कि हम पर रास्ते पर अटैक हो सकता है, इसलिए इन्होंने एक ट्रैप भी बिछाया होता है और इसी ट्रैप में आकर ड्रैकुला की एक दूसरी वाइफ भी मारी जाती है। और इसी वक्त एना का भाई वेयर वोल्फ भी इन पर अटैक कर देता है। Van Helsing लड़ाई में उसे मार तो देता है, लेकिन वो उसे काट लेता है और देखते ही देखते ड्रैकुला की तीसरी वाइफ एना को उठाकर उड़ जाती है और वो कहती है कि अगर तुम्हें एना चाहिए तो इस मॉन्स्टर को तुम्हें हमारे हवाले करना होगा। Van Helsing इसके लिए तैयार हो जाता है और वो कहते हैं कि ठीक है, हम सौदा ऐसी जगह पर करेंगे जहां पर बहुत ज्यादा लोग होंगे। अब ये एक फेस्टिवल में पहुंच जाते हैं जहां पर इनकी डील होनी थी और यहाँ आने से पहले Van Helsing उसे मॉन्स्टर को कहीं छुपा कर आता है ताकि वो सेफ रहे। इस फेस्टिवल के अंदर Van Helsing काफी मुश्किल के बाद एना को यहाँ से बचाकर भागकर ले जाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला का असिस्टेंट मॉन्स्टर को पढ़कर उधर ले आता है। हालांकि Van Helsing ने तो उसको छुपा दिया था, लेकिन किसी तरह वो लोग उसको ढूंढ लेते हैं और वो उसको पकड़ कर ले आते हैं। उसे मॉन्स्टर को बोट पर बिठाकर लेकर जा रहे होते हैं। Van Helsing उनका पीछा करता है, लेकिन वो नाकामयाब रहता है, यानी कि उसको सक्सेस नहीं मिलती। और यहाँ पर Van Helsing पर भेड़िया हावी होने लगता है, उसके आसार नजर आने लगते हैं, उसके सिम्टम्स नजर आने लगते हैं, लेकिन वो अभी मुकम्मल तौर पर भेड़िया नहीं बना होता, क्योंकि वेयर वोल्फ बनने के लिए यानी भेड़िया करने के लिए चांद का होना जरूरी है, चांदनी रात का। और अभी चांद उतना नहीं निकाला होता, लेकिन दो ही दिन में फुल मून है, यानी कि चौधरी का चांद, और वो मुकम्मल तौर पर भेड़िया उसे दिन बन जाएगा। इसके बाद ये सब लोग एना के महल में आ जाते हैं, जहां पर वो एक दीवार को देखते हैं। है ना इन सबको बताती है कि हमारे आंसेस्टर्स इस दीवार को बार बार देखा करते द शायद ड्रैकुला तक पहुंचने का ये कोई सीक्रेट या खुफिया रास्ता है। Van Helsing उस दीवार को देख रहा होता है और नीचे देखता है कि एक उसका कवर फटा हुआ है। उसको देखकर उसे ख्याल आता है कि जब मैं अपने मुल्क से निकल रहा था तब सीनियर प्राइस ने उसे कागज का टुकड़ा दिया था। उस कागज के टुकड़े को उसे दरवाजे पर लगता है तो वो दरवाजा खुल जाता है और वो सीधा ड्रैकुला के महल में इंटर हो जाते हैं। यहाँ पर वह ड्रैकुला के असिस्टेंट को पकड़ लेते हैं और मॉन्स्टर को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वह नाकाम रहते हैं। मॉन्स्टर यहाँ पर जाते जाते बताता है कि Van Helsing तुम्हारे भेड़िए बनने का इलाज सिर्फ ड्रैकुला के पास है। उसके पास एक ऐसा वेनम है जो तुमने हासिल कर लिया और खुद को लगा लिया तो तुम इंसान बन जाओगे और तुम कभी भेड़िया नहीं बनोगे। पर वो वेनम ड्रैकुला ने अपने पास इसलिए रखा हुआ है क्योंकि उसको सिर्फ भेड़िया ही मार सकता है, इसीलिए ड्रैकुला ने वो इलाज संभल कर रखा हुआ है ताकि कोई भेड़िया उसे पर अटैक करने आए तो वो उसको इंजेक्शन लगाकर दोबारा से इंसान बना दे। इसलिए सेफ साइट के लिए ड्रैकुला ने वो इलाज अपने पास रखा हुआ है। इसके बाद Van Helsing जाता है मॉन्स्टर को ढूंढने के लिए। जब के के एना और वो जूनियर प्राइस उस इंजेक्शन को ढूंढने जाते हैं जिसमें Van Helsing का इलाज है, उन्हें वो इंजेक्शन तो मिल जाता है, लेकिन ड्रैकुला का असिस्टेंट उन्हें वहां पर बंद करके भाग जाता है। यहाँ पर ड्रैकुला की तीसरी वाइफ भी आ जाती है जो इन पर अटैक करती है, लेकिन एना और वो जूनियर प्रीस्ट इसका मुकाबला करते हुए वहां से भाग जाते हैं। लेकिन ड्रैकुला की वाइफ इतनी आसानी से इनका पीछा नहीं छोड़ती और इन सब के दरमियान लड़ाई जारी रहती है, जबकि दूसरी तरफ मॉन्स्टर पर एक एक्सपेरिमेंट हो रहा होता है ताकि ड्रैकुला के बच्चों को जगाया जा सके, दोबारा से जिंदा किया जा सके। यहाँ पर Van Helsing मॉन्स्टर को छुड़ाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला की नज़र उस पर पड़ जाती है और वो Van Helsing को नीचे गिरा देता है। दूसरी तरफ वो मॉन्स्टर एक बिजली के झटका से आज़ाद हो जाता है और वो नीचे गिरने लगता है और हम सीधा जाकर ड्रैकुला की वाइफ के ऊपर जाकर गिरता है, जो कि एना को तकरीबन मारने ही वाली थी। मॉन्स्टर के ऊपर गिरने से इसकी तीसरी वाइफ भी मारी जाती है। आज पूरे चांद की रात है और Van Helsing एक इंसान से एक वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि भेड़िया बन जाता है, जो दिखने में काफी डरावना और बहुत ताकतवर है। Van Helsing भेड़िया की शक्ल में ड्रैकुला से लड़ने लगता है। ड्रैकुला भी अपने वैम्पायर की मुकम्मल ताकत में है। ये दोनों आपस में काफी देर लड़ते हैं। कभी तो ड्रैकुला Van Helsing को मार रहा होता है तो कभी Van Helsing ड्रैकुला को, लेकिन आखिरकार Van Helsing उसकी गर्दन पर काट देता है, जिसकी वजह से ड्रैकुला वहीं पर मारा जाता है। और उसके मरते ही ड्रैकुला के जितने बच्चे थे जिनको वो जिंदा करना चाहता था वो सारे भी मर जाते हैं। एना देखती है कि Van Helsing भेड़िया बन चुका है, क्योंकि एना के पास वो इंजेक्शन था जिसे वो उसे ठीक कर सकती थी, तो वह उसे लगाने की कोशिश करती है। लेकिन Van Helsing समझता है कि उसके लिए कोई खतरा है और गलती से यह भेड़िया एना पर हमला कर देता है। एना वहीं पर मार जाती है, यानी कि एना को Van Helsing ने ही मार दिया, लेकिन मरते मरते एना ने वो इंजेक्शन लगा दिया था, जिसकी वजह से थोड़ी देर में Van Helsing दोबारा से इंसान बनता है और अपनी गलती पे बहुत पछताते हैं। एना को पकड़ के बहुत रोता है, उसने ये क्या कर दिया, ये एक सैड मोमेंट है। इसके बाद यह सब समंदर के किनारे जाते हैं और एना की डेड बॉडी को आग लगा देते हैं और उसी की थोड़ी देर बाद Van Helsing आसमान की तरफ देखते हैं, जहां पे बादलों में उसे एना दिखाई देती है, जो कि मुस्कुरा रही होती है, बहुत खुश लग रही होती है। और Van Helsing भी उसको देखकर मुस्कुराता है, जैसे कि एना को सब कुछ मिल गया हो, जैसे वो अपने पेरेंट्स के साथ जाकर मिल गई हो। और यहीं पे Van Helsing की स्माइल के साथ यह मूवी भी एंड हो जाती है। Thank you for watching.
जितनी देर रहना चाहो रहो, इगोर को पकड़ने आए थे, इगोर ने तुम्हें पकड़ लिया।
आगे बढ़ो, उठाओ इसे।
नहीं, तुम आगे बढ़ो और उठाओ। बुजुर्गों ने सिखाया है कि बेटा कुछ भी करना, लड़कियों की कोई बात कभी मत मानना।
कहीं डर तो नहीं गए?
नहीं।
तब तो मुझे कुछ ज्यादा ही कोशिश करनी होगी।
देखा, तुम्हारी बात मानी होती तो।
उठाओ उसे, उठाओ उसे।
ओ, ओ, कर,
जल्दी करो, जल्दी करो। जाओ, जाओ।
जब तक जाने को ना कहो नहीं जा सकती। भाग जाओ कार्ल, यहाँ देखो, अपनी आखिरी सांसें गिनना शुरू करो आना।
यहाँ क्या कर रहे हो? अपना इलाज तलाशो।
मेरे दोस्त मेरे लिए इलाज ढूंढ रहे हैं।
दोस्त,
हाँ दोस्त, तुम्हें चाहिए क्या? थोड़ी तकलीफ होगी तुम्हें।
दर्द सहने की आदत पड़ गई है मुझे।
इससे पता चलता है तुम जिंदा हो।
तो यह कहानी शुरू होती जहां पर हम एक डॉक्टर को देखते हैं जो कि ड्रैकुला की हेल्प से एक मरी हुई लाश को जिंदा करता है, यानी कि इसको जिंदा करने में डॉक्टर की साइंस और ड्रैकुला की मैजिकल पावर्स हैं। यह जिंदा होने वाला आदमी बिल्कुल एक मॉन्स्टर है। दूसरी तरफ उस लोकल गांव के लोगों को पता चलता है कि डॉक्टर कुछ ऐसा कर रहा है, इसलिए वो सब लोग उस डॉक्टर और उस मॉन्स्टर को मारने के लिए उस किले की तरफ जा रहे होते हैं। अंदर की तरफ डॉक्टर बहुत खुश होता है कि उसने बहुत अच्छी चीज इन्वेंट की है, लेकिन ड्रैकुला बताता है।
कि वो उसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करेगा, यानी कि अपने ऑब्जेक्टिव्स के लिए इस्तेमाल करेगा, जो कि बहुत खतरनाक होने वाले हैं। इस चीज को देखते हुए डॉक्टर ड्रैकुला को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ड्रैकुला रुकने वाला नहीं था और वो उस डॉक्टर को मार देता है और उसी वक्त वो मॉन्स्टर भी उठ जाता है और अपने बनाने वाले डॉक्टर को उठाकर उस किले से बाहर भागने लगता है और बाहर भागते भागते वो मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर एक विंडमिल के अंदर चला जाता है। अब हम डॉक्टर के असिस्टेंट को भी देखते हैं जो कि बेसिकली ड्रैकुला से मिला होता है। वो तमाम लोगों को बताता है कि वह मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर उस विंडमिल में गया है, तुम लोग उधर जाओ और वह सब लोग उसे विंडमिल की तरफ बढ़ने लग जाते हैं। ये सब गांव के लोग उस विंडमिल को आग लगा देते हैं, जिसकी वजह से वो मॉन्स्टर और डॉक्टर वहीं पर मर जाते हैं। और इतनी ही देर में ड्रैकुला अपने उड़ने वाली फॉर्म में आ जाता है, यानी कि ड्रैकुला उड़ भी सकता है। और इसी के साथ इसकी तीन वाइफ होती हैं, वो उसी जगह पर आ जाती है जहां पर वो मॉन्स्टर मरा होता है। ड्रैकुला बहुत उदास होता है, बहुत नाराज होता है, बहुत सैड होता है और उसकी वाइफ रो रही होती है। उस मॉन्स्टर को बचा नहीं पता और मॉन्स्टर को क्यों बचाना चाहता था, इस चीज का मकसद कुछ ही देर में हमें क्लियर होने लगेगा। अब कहानी एकदम से एक साल बाद की दिखाई जाती है। यहाँ पर हम अपने मेन कैरेक्टर van Helsing को देखते हैं, जो कि एक मॉन्स्टर स्लेयर है, यानी कि मॉन्स्टर्स को पकड़ता है और उन्हें मारता है। और यहाँ पर Van Helsing एक मॉन्स्टर को पकड़ने के लिए आया होता है, लेकिन वो मॉन्स्टर उस पर अटैक करता है। Van Helsing भी उससे लड़ता है। खैर लड़ाई के आखिर में वो मॉन्स्टर बिल्डिंग से गिर के नीचे मारा जाता है और उसको मारने के बाद ये अपने मूल के एक चर्च में वापस आ जाता है। यहाँ पर यह प्रिस्ट से मिलता है, यानी कि पादरी से मिलता है। यह पादरी एक ऐसे ऑब्जेक्टिव पर कम कर रहे होते हैं जिनका मकसद शैतानों को मारना है और Van Helsing इन्हीं के लिए काम कर रहा होता है। ये प्रीस्ट बेसिकली Van Helsing को बताता है कि ट्रांसिल्वेनिया में मौजूद ड्रैकुला को तुम्हारा मारना नेक्स्ट मिशन है और ये ड्रैकुला बेसिकली तमाम शैतानों का बादशाह है, उनका राजा है। इसके अलावा प्रीस्ट ये भी बताता है कि एक लड़की एना और उसका भाई ट्रांसिल्वेनिया में ड्रैकुला को मरने की हर वक्त कोशिश करते रहते हैं, लेकिन वो बहुत बहादुर है, बहुत खतरनाक है, इन लोगों की एफर्ट्स काफी नहीं है, तुम्हें जाके उनकी हेल्प करनी पड़ेगी। और इस लड़की एना का खानदान पिछले 400 साल से ड्रैकुला के खिलाफ लड़ रहे हैं उसको मारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कामयाब नहीं हुए और अब इनके खानदान में सिर्फ एना और उसका भाई ही रह गया है। Van Helsing इस ऑब्जेक्टिव को सिलेक्ट कर लेता है और वो इस मिशन के लिए मान जाता है। यहाँ पर Van Helsing एक दूसरे प्रीस्ट से मिलता है जो कि उसे डिफरेंट हथियार देता है, डिफरेंट वेपन्स देता है, जिसमें Van Helsing को सबसे ज्यादा अच्छी एक क्रॉस वो लगती है। एक तीर की तरह Van Helsing आखिरकार उसे भी माना कर अपने साथ ले जाने के लिए तैयार कर लेता है। यानी अब सफर में Van Helsing और यह जूनियर प्रीस्ट दोनों जाएंगे। दूसरी तरफ आना और उसका भाई जो कि ड्रैकुला के दुश्मन होते हैं, वो यहाँ पर एक वेयर वुल्फ को पकड़ने के लिए ट्रैप बिछाते हैं, यानी कि एक भेड़ियों को पकड़ रहे हैं, लेकिन काफी लड़ाई के बावजूद भी वो उसमें कामयाब नहीं होते। वो काफी कोशिश तो करते हैं, लेकिन जब वो भेड़िया एन को मरने लगता है तो उसका भाई उसे हटा के उस वुल्फ का शिकार करने लगता है, लेकिन वो भेड़िया उसको ऊपर जंप लगता है और वो भेड़िया और एना का भाई पानी में जाकर गिर जाते हैं। और यहाँ पर एना बहुत उदास हो जाती है, रोने लगती है, क्योंकि ऐसा दिखाया जाता है जैसे कि उसका भाई मारा गया है। कुछ दिन बाद Van Helsing ट्रांसिल्वेनिया में पहुंच जाता है। यहाँ पर गांव वाले इसको पसंद नहीं करते, लेकिन उतनी ही देर में ड्रैकुला के तीनों वाइफ्स इस गांव पर अटैक कर देती, क्योंकि यहाँ पर एना भी मौजूद होती है और ड्रैकुला की वाइफ्स एना को पढ़कर उसका खून पीना चाहती हैं। यह सब देखते हुए Van Helsing भी इन ड्रैकुला वाइफ से लड़ने लगता है। यहाँ पर बेस्ट फाइटिंग सीन दिखाए गए हैं। Van Helsing के लिए उनको मारना इतना आसान नहीं था, लेकिन आखिरकार वो अपनी क्रॉसबो से एक वाइफ को तीर मार देता है, जिसकी वजह से एक वाइफ वहीं पर मर जाती है, जिसको देखकर बाकी दो वाइफ डर जाती है और वहां से भाग जाती है। जब एना देखती है कि ड्रैकुला की वाइफ ने उसके गांव वालों पर अटैक किया तो उसका इरादा और भी पक्का हो जाता है और वो ड्रैकुला को अकेले ही मरने जा रही होती है। Van Helsing स्मार्ट था, उसे पता था कि ये अगर गई तो की जान को खतरा होगा और वो उसको वहीं पर बेहोश कर देता है ताकि उसको प्रोटेक्ट किया जा सके। एना जब बेहोशी से जगती है तो वहां पर वो एक भेड़ियों को देखती है जो उसे पर अटैक कर देता है और यहीं पर हमें रिवील होता है कि वो भेड़िया और कोई नहीं उसी का भाई था, क्योंकि स्टोरी में जब हम थोड़ा सा पीछे जाते हैं तो वो भेड़िया जो उसके भाई पर जिसने अटैक किया था वो इसको पहाड़ से नीचे गिरते हुए काट लेता है। अब क्योंकि वो एक वेयर वुल्फ था और वेयर वुल्फ की निशानी ये होती है, वो जिसको काटता है वह इंसान भी वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि आधा इंसान और आधा भेड़िया। अब एना का भाई आधा इंसान और आधा भेड़िया बन चुका है और वो एना को बताता है कि वो ड्रैकुला की सीक्रेट्स के बारे में जानता है कि वो क्या करने वाला है और सिर्फ उसी के पास मेरा इलाज है जिसकी वजह से मैं ड्रैकुला के काबू में हूँ। इतनी देर में van Helsing वहां आ जाता है और उसे मरने की कोशिश करता है, लेकिन एना का भाई दोबारा से भेड़िया बन जाता है और वो वहां से भाग जाता है। ये दोनों एन के भाई का पीछा करके एक ऐसी जगह पर पहुंचने हैं जहां पर ड्रैकुला का सीक्रेट रिवील हो जाता है कि वहां पर बहुत ज्यादा एग्स है, जिसकी मदद से ड्रैकुला अपने हजारों लाखों ऑफ स्प्रिंग्स पैदा करना चाहता है, यानी कि अपने बच्चे पैदा करना चाहता है ताकि उसकी आर्मी बढ़ सके, उसकी जनरेशन बढ़ सके और इस मकसद के लिए उसे बहुत ज्यादा हाई एनर्जी चाहिए ताकि वो बच्चे पैदा हो सके। एना के भाई को ड्रैकुला ने अपने काबू में किया हुआ ताकि उसकी बॉडी की एनर्जी से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सके और वो कुछ बच्चों को जिंदा भी कर लेता है और ये बच्चे जिंदा होते ही गांव की तरफ जाते हैं ताकि लोगों का खून पी सके। दूसरी तरफ यहाँ पर फर्स्ट टाइम van Helsing और ड्रैकुला का आमना सामना होता है, लेकिन van Helsing मौका देखकर एना को ड्रैकुला ने बेसिकली एना के भाई को अपने एक्सपेरिमेंट के लिए इस्तेमाल किया होता है क्योंकि उसके अंदर भेड़िए यानी वेयर वुल्फ की भी ताकत है, लेकिन यह ताकत इतनी काफी नहीं होती ड्रैकुला के लाखों बच्चों को वो पैदा कर सके और ड्रैकुला का एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता है, बल्कि जो थोड़े बहुत बच्चे उसके निकले भी हुए थे वो भी वहीं पर मर जाते हैं और एक बार फिर से ड्रैकुला को हार का मुंह देखना पड़ता है। Van Helsing और एना भागते हुए एक विंडमिल की तरफ आ जाते हैं। ये वही विंडमिल थी जो शुरू में दिखाएंगे थी वर्टिकल बार, जहां पर मॉन्स्टर वो डॉक्टर मरे थे। अब जब ये दोनों अंदर आते हैं तो देखते हैं कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है। वो मॉन्स्टर उन्हें कहता है कि मुझे मार दो क्योंकि अगर मुझे छोड़ा गया और मैं ड्रैकुला के हाथ लग गया वो मेरे जरिए अपने बच्चे जिंदा कर लेगा और सिर्फ एक मैं ही ऐसा सोर्स हूँ जिसकी वजह से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सकता है क्योंकि मेरे अंदर इतनी पावर और एनर्जी है। ये ड्रैकुला मेरे अलावा किसी भी और तरीके से अपने बच्चों को जिंदा नहीं कर सकता, तो मुझे मार दो। लेकिन van Helsing उसे नहीं मारता क्योंकि वो ऑब्जर्व करता है कि यह एक अच्छा मॉन्स्टर है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता और यह अभी भी सेड है क्योंकि इसके फादर को यानी कि उसे साइंटिस्ट को मार दिया गया था और ये मास्टर उसे अभी भी मिस करता है। इनकी सब बातें वेयर वुल्फ भी सुन रहा होता है, यानी कि एना का भाई ड्रैकुला के लिए काम कर रहा है, तो वो ये सारी बातें जाकर ड्रैकुला को बता देता है कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है, तुम उसे मॉन्स्टर की हेल्प से अपने बच्चों को जिंदा कर सकते हो, लेकिन मुझे ठीक करने का क्योर तुम्हें देना होगा ताकि मैं फिर से इंसान बन सकूं। दूसरी तरफ एना मॉन्स्टर को मारना चाह रही होती है, लेकिन van Helsing उसको रोक देता है। वो कहता है कि मैं इसे अपने मुल्क लेकर जाऊंगा जहां पर यह सेफ रहेगा और ड्रैकुला इसको अपने एक्सपेरिमेंट के लिए कभी भी इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। और ये सब लोग उसे मॉन्स्टर को एक करेज में बिठाकर चलने लगते हैं। रास्ते में जाते हुए ड्रैकुला की दो वाइफ इन सब पर अटैक कर देते हैं। यह बहुत लड़ते हैं, लेकिन इन्हें पहले से मालूम था कि हम पर रास्ते पर अटैक हो सकता है, इसलिए इन्होंने एक ट्रैप भी बिछाया होता है और इसी ट्रैप में आकर ड्रैकुला की एक दूसरी वाइफ भी मारी जाती है। और इसी वक्त एना का भाई वेयर वोल्फ भी इन पर अटैक कर देता है। Van Helsing लड़ाई में उसे मार तो देता है, लेकिन वो उसे काट लेता है। और देखते ही देखते ड्रैकुला की तीसरी वाइफ एना को उठाकर उड़ जाती है और वो कहती है कि अगर तुम्हें एना चाहिए तो इस मॉन्स्टर को तुम्हें हमारे हवाले करना होगा। Van Helsing इसके लिए तैयार हो जाता है और वो कहते हैं कि ठीक है, हम सौदा ऐसी जगह पर करेंगे जहां पर बहुत ज्यादा लोग होंगे। अब ये एक फेस्टिवल में पहुंच जाते हैं जहां पर इनकी डील होनी थी और यहाँ आने से पहले Van Helsing उसे मॉन्स्टर को कहीं छुपा कर आता है ताकि वो सेफ रहे। इस फेस्टिवल के अंदर Van Helsing काफी मुश्किल के बाद एना को यहाँ से बचाकर भागकर ले जाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला का असिस्टेंट मॉन्स्टर को पढ़कर उधर ले आता है। हालांकि Van Helsing ने तो उसको छुपा दिया था, लेकिन किसी तरह वो लोग उसको ढूंढ लेते हैं और वो उसको पकड़ कर ले आते हैं। उसे मॉन्स्टर को बोट पर बिठाकर लेकर जा रहे होते हैं। Van Helsing उनका पीछा करता है, लेकिन वो नाकामयाब रहता है, यानी कि उसको सक्सेस नहीं मिलती। और यहाँ पर Van Helsing पर भेड़िया हावी होने लगता है, उसके आसार नजर आने लगते हैं, उसके सिम्टम्स नजर आने लगते हैं, लेकिन वो अभी मुकम्मल तौर पर भेड़िया नहीं बना होता। क्योंकि वेयर वोल्फ बनने के लिए यानी भेड़िया करने के लिए चांद का होना जरूरी है, चांदनी रात का। और अभी चांद उतना नहीं निकाला होता, लेकिन दो ही दिन में फुल मून है, यानी कि चौधरी का चांद, और वो मुकम्मल तौर पर भेड़िया उसे दिन बन जाएगा। इसके बाद ये सब लोग एना के महल में आ जाते हैं, जहां पर वो एक दीवार को देखते हैं। है ना इन सबको बताती है कि हमारे आंसेस्टर्स इस दीवार को बार बार देखा करते द शायद ड्रैकुला तक पहुंचने का ये कोई सीक्रेट या खुफिया रास्ता है। Van Helsing उस दीवार को देख रहा होता है और नीचे देखता है कि एक उसका कवर फटा हुआ है। उसको देखकर उसे ख्याल आता है कि जब मैं अपने मुल्क से निकल रहा था तब सीनियर प्राइस ने उसे कागज का टुकड़ा दिया था। उस कागज के टुकड़े को उसे दरवाजे पर लगता है तो वो दरवाजा खुल जाता है और वो सीधा ड्रैकुला के महल में इंटर हो जाते हैं। यहाँ पर वह ड्रैकुला के असिस्टेंट को पकड़ लेते हैं और मॉन्स्टर को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वह नाकाम रहते हैं। मॉन्स्टर यहाँ पर जाते जाते बताता है कि Van Helsing तुम्हारे भेड़िए बनने का इलाज सिर्फ ड्रैकुला के पास है, उसके पास एक ऐसा वेनम है जो तुमने हासिल कर लिया और खुद को लगा लिया तो तुम इंसान बन जाओगे और तुम कभी भेड़िया नहीं बनोगे। पर वो वेनम ड्रैकुला ने अपने पास इसलिए रखा हुआ है क्योंकि उसको सिर्फ भेड़िया ही मार सकता है, इसीलिए ड्रैकुला ने वो इलाज संभल कर रखा हुआ है ताकि कोई भेड़िया उसे पर अटैक करने आए तो वो उसको इंजेक्शन लगाकर दोबारा से इंसान बना दे। इसलिए सेफ साइट के लिए ड्रैकुला ने वो इलाज अपने पास रखा हुआ है। इसके बाद van Helsing जाता है मॉन्स्टर को ढूंढने के लिए। जब के के एना और वो जूनियर प्राइस उस इंजेक्शन को ढूंढने जाते हैं जिसमें Van Helsing का इलाज है, उन्हें वो इंजेक्शन तो मिल जाता है, लेकिन ड्रैकुला का असिस्टेंट उन्हें वहां पर बंद करके भाग जाता है। यहाँ पर ड्रैकुला की तीसरी वाइफ भी आ जाती है जो इन पर अटैक करती है, लेकिन एना और वो जूनियर प्रीस्ट इसका मुकाबला करते हुए वहां से भाग जाते हैं। लेकिन ड्रैकुला की वाइफ इतनी आसानी से इनका पीछा नहीं छोड़ती और इन सब के दरमियान लड़ाई जारी रहती है। जबकि दूसरी तरफ मॉन्स्टर पर एक्सपेरिमेंट हो रहा होता है ताकि ड्रैकुला के बच्चों को जगाया जा सके, दोबारा से जिंदा किया जा सके। यहाँ पर Van Helsing मॉन्स्टर को छुड़ाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला की नजर उस पर पड़ जाती है और वो Van Helsing को नीचे गिरा देता है। दूसरी तरफ वो मॉन्स्टर एक बिजली के झटका से आजाद हो जाता है और वो नीचे गिरने लगता है और हम सीधा जाकर ड्रैकुला की वाइफ के ऊपर जाकर गिरता है जो कि एना को तकरीबन मारने ही वाली थी। मॉन्स्टर के ऊपर गिरने से इसकी तीसरी वाइफ भी मारी जाती है। आज पूरे चांद की रात है और Van Helsing एक इंसान से एक वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि भेड़िया बन जाता है, जो दिखने में काफी डरावना और बहुत ताकतवर है। Van Helsing भेड़िया की शक्ल में ड्रैकुला से लड़ने लगता है। ड्रैकुला भी अपने वैम्पायर की मुकम्मल ताकत में है। ये दोनों आपस में काफी देर लड़ते हैं। कभी तो ड्रैकुला Van Helsing को मार रहा होता है तो कभी Van Helsing ड्रैकुला को, लेकिन आखिरकार Van Helsing उसकी गर्दन पर काट देता है, जिसकी वजह से ड्रैकुला वहीं पर मारा जाता है। और उसके मरते ही ड्रैकुला के जितने बच्चे थे जिनको वो जिंदा करना चाहता था वो सारे भी मर जाते हैं। एना देखती है कि Van Helsing भेड़िया बन चुका है क्योंकि एना के पास वो इंजेक्शन था जिसे वो उसे ठीक कर सकती थी, तो वह उसे लगाने की कोशिश करती है। लेकिन Van Helsing समझता है कि उसके लिए कोई खतरा है और गलती से यह भेड़िया एना पर हमला कर देता है। एना वहीं पर मार जाती है।
यानी कि एना को Van Helsing ने ही मार दिया, लेकिन मरते मरते एना ने वो इंजेक्शन लगा दिया था, जिसकी वजह से थोड़ी देर में Van Helsing दोबारा से इंसान बनता है और अपनी गलती पे बहुत पछताते हैं। एना को पकड़ के बहुत रोता है, उसने ये क्या कर दिया, ये एक सैड मोमेंट है। इसके बाद यह सब समंदर के किनारे जाते हैं और एना की डेड बॉडी को आग लगा देते हैं और उसी की थोड़ी देर बाद Van Helsing आसमान की तरफ देखते हैं, जहां पे बादलों में उसे एना दिखाई देती है जो कि मुस्कुरा रही होती है, बहुत खुश लग रही होती है और Van Helsing भी उसको देखकर मुस्कुराता है, जैसे कि एना को सब कुछ मिल गया हो, जैसे वो अपने पेरेंट्स के साथ जाकर मिल गई हो। और यहीं पे Van Helsing की स्माइल के साथ यह मूवी भी एंड हो जाती है। Thank you for watching.
जितनी देर रहना चाहो रहो, इगोर को पकड़ने आए थे, इगोर ने तुम्हें पकड़ लिया।
आगे बढ़ो, उठाओ इसे।
नहीं, तुम आगे बढ़ो और उठाओ। बुजुर्गों ने सिखाया है कि बेटा कुछ भी करना, लड़कियों की कोई बात कभी मत मानना।
कहीं डर तो नहीं गए?
नहीं।
तब तो मुझे कुछ ज्यादा ही कोशिश करनी होगी।
देखा, तुम्हारी बात मानी होती तो।
उठाओ उसे, उठाओ उसे।
ओ, ओ, कर,
जल्दी करो, जल्दी करो। जाओ, जाओ।
जब तक जाने को ना कहो नहीं जा सकती। भाग जाओ कार्ल, यहाँ देखो, अपनी आखिरी सांसें गिनना शुरू करो आना।
यहाँ क्या कर रहे हो? अपना इलाज तलाशो।
मेरे दोस्त मेरे लिए इलाज ढूंढ रहे हैं।
दोस्त,
हाँ दोस्त, तुम्हें चाहिए क्या? थोड़ी तकलीफ होगी तुम्हें।
दर्द सहने की आदत पड़ गई है मुझे।
इससे पता चलता है तुम जिंदा हो।
तो यह कहानी शुरू होती जहां पर हम एक डॉक्टर को देखते हैं जो कि ड्रैकुला की हेल्प से एक मरी हुई लाश को जिंदा करता है, यानी कि इसको जिंदा करने में डॉक्टर की साइंस और ड्रैकुला की मैजिकल पावर्स हैं। यह जिंदा होने वाला आदमी बिल्कुल एक मॉन्स्टर है। दूसरी तरफ उस लोकल गांव के लोगों को पता चलता है कि डॉक्टर कुछ ऐसा कर रहा है, इसलिए वो सब लोग उस डॉक्टर और उस मॉन्स्टर को मारने के लिए उस किले की तरफ जा रहे होते हैं। अंदर की तरफ डॉक्टर बहुत खुश होता है कि उसने बहुत अच्छी चीज इन्वेंट की है, लेकिन ड्रैकुला बताता है कि वो उसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करेगा, यानी कि अपने ऑब्जेक्टिव्स के लिए इस्तेमाल करेगा जो कि बहुत खतरनाक होने वाले हैं। इस चीज को देखते हुए डॉक्टर ड्रैकुला को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ड्रैकुला रुकने वाला नहीं था और वो उस डॉक्टर को मार देता है और उसी वक्त वो मॉन्स्टर भी उठ जाता है और अपने बनाने वाले डॉक्टर को उठाकर उस किले से बाहर भागने लगता है और बाहर भागते भागते वो मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर एक विंडमिल के अंदर चला जाता है। अब हम डॉक्टर के असिस्टेंट को भी देखते हैं जो कि बेसिकली ड्रैकुला से मिला होता है। वो तमाम लोगों को बताता है कि वह मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर उस विंडमिल में गया है, तुम लोग उधर जाओ, और वह सब लोग उसे विंडमिल की तरफ बढ़ने लग जाते हैं। ये सब गांव के लोग उस विंडमिल को आग लगा देते हैं, जिसकी वजह से वो मॉन्स्टर और डॉक्टर वहीं पर मर जाते हैं। और इतनी ही देर में ड्रैकुला अपने उड़ने वाली फॉर्म में आ जाता है, यानी कि ड्रैकुला उड़ भी सकता है। और इसी के साथ इसकी तीन वाइफ होती हैं, वो उसी जगह पर आ जाती है जहां पर वो मॉन्स्टर मरा होता है। ड्रैकुला बहुत उदास होता है, बहुत नाराज होता है, बहुत।
सैड होता है और उसकी वाइफ रो रही होती है। उस मॉन्स्टर को बचा नहीं पता और मॉन्स्टर को क्यों बचाना चाहता था, इस चीज का मकसद कुछ ही देर में हमें क्लियर होने लगेगा। अब कहानी एकदम से एक साल बाद की दिखाई जाती है। यहाँ पर हम अपने मेन कैरेक्टर van Helsing को देखते हैं जो कि एक मॉन्स्टर स्लेयर है, यानी कि मॉन्स्टर्स को पकड़ता है और उन्हें मारता है। और यहाँ पर Van Helsing एक मॉन्स्टर को पकड़ने के लिए आया होता है, लेकिन वो मॉन्स्टर उस पर अटैक करता है। Van Helsing भी उससे लड़ता है। खैर लड़ाई के आखिर में वो मॉन्स्टर बिल्डिंग से गिर के नीचे मारा जाता है और उसको मारने के बाद ये अपने मूल के एक चर्च में वापस आ जाता है। यहाँ पर यह प्रिस्ट से मिलता है, यानी कि पादरी से मिलता है। यह पादरी एक ऐसे ऑब्जेक्टिव पर कम कर रहे होते हैं जिनका मकसद शैतानों को मारना है और Van Helsing इन्हीं के लिए काम कर रहा होता है। ये प्रीस्ट बेसिकली Van Helsing को बताता है कि ट्रांसिल्वेनिया में मौजूद ड्रैकुला को तुम्हारा मारना नेक्स्ट मिशन है और ये ड्रैकुला बेसिकली तमाम शैतानों का बादशाह है, उनका राजा है। इसके अलावा प्रीस्ट ये भी बताता है कि एक लड़की एना और उसका भाई ट्रांसिल्वेनिया में ड्रैकुला को मरने की हर वक्त कोशिश करते रहते हैं, लेकिन वो बहुत बहादुर है, बहुत खतरनाक है, इन लोगों की एफर्ट्स काफी नहीं है, तुम्हें जाके उनकी हेल्प करनी पड़ेगी। और इस लड़की एना का खानदान पिछले 400 साल से ड्रैकुला के खिलाफ लड़ रहे हैं, उसको मारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कामयाब नहीं हुए और अब इनके खानदान में सिर्फ एना और उसका भाई ही रह गया है। Van Helsing इस ऑब्जेक्टिव को सिलेक्ट कर लेता है और वो इस मिशन के लिए मान जाता है। यहाँ पर Van Helsing एक दूसरे प्रीस्ट से मिलता है जो कि उसे डिफरेंट हथियार देता है, डिफरेंट वेपन्स देता है, जिसमें Van Helsing को सबसे ज्यादा अच्छी एक क्रॉस वो लगती है। एक तीर की तरह Van Helsing आखिरकार उसे भी माना कर अपने साथ ले जाने के लिए तैयार कर लेता है। यानी अब सफर में Van Helsing और यह जूनियर प्रीस्ट दोनों जाएंगे। दूसरी तरफ आना और उसका भाई जो कि ड्रैकुला के दुश्मन होते हैं, वो यहाँ पर एक वेयर वुल्फ को पकड़ने के लिए ट्रैप बिछाते हैं, यानी कि एक भेड़ियों को पकड़ रहे हैं, लेकिन काफी लड़ाई के बावजूद भी वो उसमें कामयाब नहीं होते। वो काफी कोशिश तो करते हैं, लेकिन जब वो भेड़िया एन को मरने लगता है तो उसका भाई उसे हटा के उस वुल्फ का शिकार करने लगता है, लेकिन वो भेड़िया उसको ऊपर जंप लगता है और वो भेड़िया और एना का भाई पानी में जाकर गिर जाते हैं। और यहाँ पर एना बहुत उदास हो जाती है, रोने लगती है क्योंकि ऐसा दिखाया।
जाता है जैसे कि उसका भाई मारा गया है। कुछ दिन बाद van Helsing ट्रांसल्वेनिया में पहुंच जाता है। यहाँ पर गांव वाले इसको पसंद नहीं करते, लेकिन उतनी ही देर में ड्रैकुला के तीनों वाइफ्स इस गांव पर अटैक कर देती क्योंकि यहाँ पर एना भी मौजूद होती है और ड्रैकुला की वाइफ्स एना को पढ़कर उसका खून पीना चाहती हैं। यह सब देखते हुए van Helsing भी इन ड्रैकुला वाइफ से लड़ने लगता है। यहाँ पर बेस्ट फाइटिंग सीन दिखाए गए हैं। Van Helsing के लिए उनको मारना इतना आसान नहीं था, लेकिन आखिरकार वो अपनी क्रॉसबो से एक वाइफ को तीर मार देता है, जिसकी वजह से एक वाइफ वहीं पर मर जाती है, जिसको देखकर बाकी दो वाइफ डर जाती है और वहां से भाग जाती है। जब एना देखती है कि ड्रैकुला की वाइफ ने उसके गांव वालों पर अटैक किया तो उसका इरादा और भी पक्का हो जाता है और वो ड्रैकुला को अकेले ही मरने जा रही होती है। Van Helsing स्मार्ट था, उसे पता था कि ये अगर गई तो की जान को खतरा होगा और वो उसको वहीं पर बेहोश कर देता है ताकि उसको प्रोटेक्ट किया जा सके। एना जब बेहोशी से जगती है तो वहां पर वो एक भेड़ियों को देखती है जो उसे पर अटैक कर देता है और यहीं पर हमें रिवील होता है कि वो भेड़िया और कोई नहीं उसी का भाई था, क्योंकि स्टोरी में जब हम थोड़ा सा पीछे जाते हैं तो वो भेड़िया जो उसके भाई पर जिसने अटैक किया था वो इसको पहाड़ से नीचे गिरते हुए काट लेता है। अब क्योंकि वो एक वेयर वुल्फ था और वेयर वुल्फ की निशानी ये होती है, वो जिसको काटता है वह इंसान भी वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि आधा इंसान और आधा भेड़िया। अब एना का भाई आधा इंसान और आधा भेड़िया बन चुका है और वो एना को बताता है कि वो ड्रैकुला की सीक्रेट्स के बारे में जानता है कि वो क्या करने वाला है और सिर्फ उसी के पास मेरा इलाज है जिसकी वजह से मैं ड्रैकुला के काबू में हूँ। इतनी देर में Van Helsing वहां आ जाता है और उसे मरने की कोशिश करता है, लेकिन एना का भाई दोबारा से भेड़िया बन जाता है और वो वहां से भाग जाता है। ये दोनों एन के भाई का पीछा करके एक ऐसी जगह पर पहुंचने हैं जहां पर ड्रैकुला का सीक्रेट रिवील हो जाता है कि वहां पर बहुत ज्यादा एग्स है, जिसकी मदद से ड्रैकुला अपने हजारों लाखों ऑफ स्प्रिंग्स पैदा करना चाहता है, यानी कि अपने बच्चे पैदा करना चाहता है ताकि उसकी आर्मी बढ़ सके, उसकी जनरेशन बढ़ सके और इस मकसद के लिए उसे बहुत ज्यादा हाई एनर्जी चाहिए ताकि वो बच्चे पैदा हो सके। एना के भाई को ड्रैकुला ने अपने काबू में किया हुआ ताकि उसकी बॉडी की एनर्जी से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सके और वो कुछ बच्चों को जिंदा भी कर लेता है और ये बच्चे जिंदा होते ही गांव की तरफ जाते हैं ताकि लोगों का खून पी सके। दूसरी तरफ यहाँ पर फर्स्ट टाइम Van Helsing और ड्रैकुला का आमना सामना होता है, लेकिन Van Helsing मौका देखकर एना को ड्रैकुला ने बेसिकली एना के भाई को अपने एक्सपेरिमेंट के लिए इस्तेमाल किया होता है।
क्योंकि उसके अंदर भेड़िए यानी वेयर वुल्फ की भी ताकत है, लेकिन यह ताकत इतनी काफी नहीं होती ड्रैकुला के लाखों बच्चों को वो पैदा कर सके और ड्रैकुला का एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता है, बल्कि जो थोड़े बहुत बच्चे उसके निकले भी हुए थे वो भी वहीं पर मर जाते हैं और एक बार फिर से ड्रैकुला को हार का मुंह देखना पड़ता है। Van Helsing और एना भागते हुए एक विंडमिल की तरफ आ जाते हैं। ये वही विंडमिल थी जो शुरू में दिखाएंगे थी वर्टिकल बार, जहां पर मॉन्स्टर वो डॉक्टर मरे थे। अब जब ये दोनों अंदर आते हैं तो देखते हैं कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है। वो मॉन्स्टर उन्हें कहता है कि मुझे मार दो, क्योंकि अगर मुझे छोड़ा गया और मैं ड्रैकुला के हाथ लग गया वो मेरे जरिए अपने बच्चे जिंदा कर लेगा और सिर्फ एक मैं ही ऐसा सोर्स हूँ जिसकी वजह से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सकता है, क्योंकि मेरे अंदर इतनी पावर और एनर्जी है। ये ड्रैकुला मेरे अलावा किसी भी और तरीके से अपने बच्चों को जिंदा नहीं कर सकता, तो मुझे मार दो। लेकिन van Helsing उसे नहीं मारता क्योंकि वो ऑब्जर्व करता है कि यह एक अच्छा मॉन्स्टर है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता और यह अभी भी सेड है क्योंकि इसके फादर को यानी कि उसे साइंटिस्ट को मार दिया गया था और ये मास्टर उसे अभी भी मिस करता है। इनकी सब बातें वेयर वुल्फ भी सुन रहा होता है, यानी कि एना का भाई ड्रैकुला के लिए काम कर रहा है, तो वो ये सारी बातें जाकर ड्रैकुला को बता देता है कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है, तुम उसे मॉन्स्टर की हेल्प से अपने बच्चों को जिंदा कर सकते हो, लेकिन मुझे ठीक करने का क्योर तुम्हें देना होगा ताकि मैं फिर से इंसान बन सकूं। दूसरी तरफ एना मॉन्स्टर को मारना चाह रही होती है, लेकिन van Helsing उसको रोक देता है। वो कहता है कि मैं इसे अपने मुल्क लेकर जाऊंगा जहां पर यह सेफ रहेगा और ड्रैकुला इसको अपने एक्सपेरिमेंट के लिए कभी भी इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। और ये सब लोग उसे मॉन्स्टर को एक करेज में बिठाकर चलने लगते हैं। रास्ते में जाते हुए ड्रैकुला की दो वाइफ इन सब पर अटैक कर देते हैं। यह बहुत लड़ते हैं, लेकिन इन्हें पहले से मालूम था कि हम पर रास्ते पर अटैक हो सकता है, इसलिए इन्होंने एक ट्रैप भी बिछाया होता है और इसी ट्रैप में आकर ड्रैकुला की एक दूसरी वाइफ भी मारी जाती है। और इसी वक्त एना का भाई वेयर वोल्फ भी इन पर अटैक कर देता है। Van Helsing लड़ाई में उसे मार तो देता है, लेकिन वो उसे काट लेता है और देखते ही देखते ड्रैकुला की तीसरी वाइफ एना को उठाकर उड़ जाती है और वो कहती है कि अगर तुम्हें एना चाहिए तो इस मॉन्स्टर को तुम्हें हमारे हवाले करना होगा। Van Helsing इसके लिए तैयार हो जाता है और वो कहते हैं कि ठीक है, हम सौदा ऐसी जगह पर करेंगे जहां पर बहुत ज्यादा लोग होंगे। अब ये एक फेस्टिवल में पहुंच जाते हैं जहां पर इनकी डील होनी थी और यहाँ आने से पहले Van Helsing उसे मॉन्स्टर को कहीं छुपा कर आता है ताकि वो सेफ रहे। इस फेस्टिवल के अंदर Van Helsing काफी मुश्किल के बाद एना को यहाँ से बचाकर भागकर ले जाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला का असिस्टेंट मॉन्स्टर को पढ़कर उधर ले आता है। हालांकि Van Helsing ने तो उसको छुपा दिया था, लेकिन किसी तरह वो लोग उसको ढूंढ लेते हैं और वो उसको पकड़ कर ले आते हैं। उसे मॉन्स्टर को बोट पर बिठाकर लेकर जा रहे होते हैं। Van Helsing उनका पीछा करता है, लेकिन वो नाकामयाब रहता है, यानी कि उसको सक्सेस नहीं मिलती। और यहाँ पर Van Helsing पर भेड़िया हावी होने लगता है, उसके आसार नजर आने लगते हैं, उसके सिम्टम्स नजर आने लगते हैं, लेकिन वो अभी मुकम्मल तौर पर भेड़िया नहीं बना होता, क्योंकि वेयर वोल्फ बनने के लिए यानी भेड़िया करने के लिए चांद का होना जरूरी है, चांदनी रात का। और अभी चांद उतना नहीं निकाला होता, लेकिन दो ही दिन में फुल मून है, यानी कि चौधरी का चांद, और वो मुकम्मल तौर पर भेड़िया उसे दिन बन जाएगा। इसके बाद ये सब लोग एना के महल में आ जाते हैं, जहां पर वो एक दीवार को देखते हैं। है ना इन सबको बताती है कि हमारे आंसेस्टर्स इस दीवार को बार बार देखा करते द शायद ड्रैकुला तक पहुंचने का ये कोई सीक्रेट या खुफिया रास्ता है। Van Helsing उस दीवार को देख रहा होता है और नीचे देखता है कि एक उसका कवर फटा हुआ है। उसको देखकर उसे ख्याल आता है कि जब मैं अपने मुल्क से निकल रहा था तब सीनियर प्राइस ने उसे कागज का टुकड़ा दिया था। उस कागज के टुकड़े को उसे दरवाजे पर लगता है तो वो दरवाजा खुल जाता है और वो सीधा ड्रैकुला के महल में इंटर हो जाते हैं। यहाँ पर वह ड्रैकुला के असिस्टेंट को पकड़ लेते हैं और मॉन्स्टर को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वह नाकाम रहते हैं। मॉन्स्टर यहाँ पर जाते जाते बताता है कि Van Helsing तुम्हारे भेड़िए बनने का इलाज सिर्फ ड्रैकुला के पास है। उसके पास एक ऐसा वेनम है जो तुमने हासिल कर लिया और खुद को लगा लिया तो तुम इंसान बन जाओगे और तुम कभी भेड़िया नहीं बनोगे। पर वो वेनम ड्रैकुला ने अपने पास इसलिए रखा हुआ है क्योंकि उसको सिर्फ भेड़िया ही मार सकता है, इसीलिए ड्रैकुला ने वो इलाज संभल कर रखा हुआ है ताकि कोई भेड़िया उसे पर अटैक करने आए तो वो उसको इंजेक्शन लगाकर दोबारा से इंसान बना दे। इसलिए सेफ साइट के लिए ड्रैकुला ने वो इलाज अपने पास रखा हुआ है। इसके बाद Van Helsing जाता है मॉन्स्टर को ढूंढने के लिए। जब के के एना और वो जूनियर प्राइस उस इंजेक्शन को ढूंढने जाते हैं जिसमें Van Helsing का इलाज है, उन्हें वो इंजेक्शन तो मिल जाता है, लेकिन ड्रैकुला का असिस्टेंट उन्हें वहां पर बंद करके भाग जाता है। यहाँ पर ड्रैकुला की तीसरी वाइफ भी आ जाती है जो इन पर अटैक करती है, लेकिन एना और वो जूनियर प्रीस्ट इसका मुकाबला करते हुए वहां से भाग जाते हैं। लेकिन ड्रैकुला की वाइफ इतनी आसानी से इनका पीछा नहीं छोड़ती और इन सब के दरमियान लड़ाई जारी रहती है। जबकि दूसरी तरफ मॉन्स्टर पर एक एक्सपेरिमेंट हो रहा होता है ताकि ड्रैकुला के बच्चों को जगाया जा सके, दोबारा से जिंदा किया जा सके। यहाँ पर Van Helsing मॉन्स्टर को छुड़ाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला की नज़र उस पर पड़ जाती है और वो Van Helsing को नीचे गिरा देता है। दूसरी तरफ वो मॉन्स्टर एक बिजली के झटका से आज़ाद हो जाता है और वो नीचे गिरने लगता है और हम सीधा जाकर ड्रैकुला की वाइफ के ऊपर जाकर गिरता है, जो कि एना को तकरीबन मारने ही वाली थी। मॉन्स्टर के ऊपर गिरने से इसकी तीसरी वाइफ भी मारी जाती है। आज पूरे चांद की रात है और Van Helsing एक इंसान से एक वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि भेड़िया बन जाता है, जो दिखने में काफी डरावना और बहुत ताकतवर है। Van Helsing भेड़िया की शक्ल में ड्रैकुला से लड़ने लगता है। ड्रैकुला भी अपने वैम्पायर की मुकम्मल ताकत में है। ये दोनों आपस में काफी देर लड़ते हैं। कभी तो ड्रैकुला Van Helsing को मार रहा होता है तो कभी Van Helsing ड्रैकुला को, लेकिन आखिरकार Van Helsing उसकी गर्दन पर काट देता है, जिसकी वजह से ड्रैकुला वहीं पर मारा जाता है। और उसके मरते ही ड्रैकुला के जितने बच्चे थे जिनको वो जिंदा करना चाहता था वो सारे भी मर जाते हैं। एना देखती है कि Van Helsing भेड़िया बन चुका है, क्योंकि एना के पास वो इंजेक्शन था जिसे वो उसे ठीक कर सकती थी, तो वह उसे लगाने की कोशिश करती है। लेकिन Van Helsing समझता है कि उसके लिए कोई खतरा है और गलती से यह भेड़िया एना पर हमला कर देता है। एना वहीं पर मार जाती है, यानी कि एना को Van Helsing ने ही मार दिया, लेकिन मरते मरते एना ने वो इंजेक्शन लगा दिया था, जिसकी वजह से थोड़ी देर में Van Helsing दोबारा से इंसान बनता है और अपनी गलती पे बहुत पछताते हैं। एना को पकड़ के बहुत रोता है, उसने ये क्या कर दिया, ये एक सैड मोमेंट है। इसके बाद यह सब समंदर के किनारे जाते हैं और एना की डेड बॉडी को आग लगा देते हैं और उसी की थोड़ी देर बाद Van Helsing आसमान की तरफ देखते हैं, जहां पे बादलों में उसे एना दिखाई देती है, जो कि मुस्कुरा रही होती है, बहुत खुश लग रही होती है। और Van Helsing भी उसको देखकर मुस्कुराता है, जैसे कि एना को सब कुछ मिल गया हो, जैसे वो अपने पेरेंट्स के साथ जाकर मिल गई हो। और यहीं पे Van Helsing की स्माइल के साथ यह मूवी भी एंड हो जाती है। Thank you for watching.
जितनी देर रहना चाहो रहो, इगोर को पकड़ने आए थे, इगोर ने तुम्हें पकड़ लिया।
आगे बढ़ो, उठाओ इसे।
नहीं, तुम आगे बढ़ो और उठाओ। बुजुर्गों ने सिखाया है कि बेटा कुछ भी करना, लड़कियों की कोई बात कभी मत मानना।
कहीं डर तो नहीं गए?
नहीं।
तब तो मुझे कुछ ज्यादा ही कोशिश करनी होगी।
देखा, तुम्हारी बात मानी होती तो।
उठाओ उसे, उठाओ उसे।
ओ, ओ, कर,
जल्दी करो, जल्दी करो। जाओ, जाओ।
जब तक जाने को ना कहो नहीं जा सकती। भाग जाओ कार्ल, जाओ देखो, अपनी आखिरी सांसें गिनना शुरू करो आना।
यहाँ क्या कर रहे हो? अपना इलाज तलाशो।
मेरे दोस्त मेरे लिए इलाज ढूंढ रहे हैं।
दोस्त,
हाँ दोस्त, तुम्हें चाहिए क्या? थोड़ी तकलीफ होगी तुम्हें।
दर्द सहने की आदत पड़ गई है मुझे।
इससे पता चलता है तुम जिंदा हो।
तो यह कहानी शुरू होती जहां पर हम एक डॉक्टर को देखते हैं जो कि ड्रैकुला की हेल्प से एक मरी हुई लाश को जिंदा करता है, यानी कि इसको जिंदा करने में डॉक्टर की साइंस और ड्रैकुला की मैजिकल पावर्स हैं। यह जिंदा होने वाला आदमी बिल्कुल एक मॉन्स्टर है। दूसरी तरफ उस लोकल गांव के लोगों को पता चलता है कि डॉक्टर कुछ ऐसा कर रहा है, इसलिए वो सब लोग उस डॉक्टर और उस मॉन्स्टर को मारने के लिए उस किले की तरफ जा रहे होते हैं। अंदर की तरफ डॉक्टर बहुत खुश होता है कि उसने बहुत अच्छी चीज इन्वेंट की है, लेकिन ड्रैकुला बताता है।
कि वो उसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करेगा, यानी कि अपने ऑब्जेक्टिव्स के लिए इस्तेमाल करेगा, जो कि बहुत खतरनाक होने वाले हैं। इस चीज को देखते हुए डॉक्टर ड्रैकुला को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ड्रैकुला रुकने वाला नहीं था और वो उस डॉक्टर को मार देता है और उसी वक्त वो मॉन्स्टर भी उठ जाता है और अपने बनाने वाले डॉक्टर को उठाकर उस किले से बाहर भागने लगता है और बाहर भागते भागते वो मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर एक विंडमिल के अंदर चला जाता है। अब हम डॉक्टर के असिस्टेंट को भी देखते हैं जो कि बेसिकली ड्रैकुला से मिला होता है। वो तमाम लोगों को बताता है कि वह मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर उस विंडमिल में गया है, तुम लोग उधर जाओ और वह सब लोग उसे विंडमिल की तरफ बढ़ने लग जाते हैं। ये सब गांव के लोग उस विंडमिल को आग लगा देते हैं, जिसकी वजह से वो मॉन्स्टर और डॉक्टर वहीं पर मर जाते हैं। और इतनी ही देर में ड्रैकुला अपने उड़ने वाली फॉर्म में आ जाता है, यानी कि ड्रैकुला उड़ भी सकता है। और इसी के साथ इसकी तीन वाइफ होती हैं, वो उसी जगह पर आ जाती है जहां पर वो मॉन्स्टर मरा होता है। ड्रैकुला बहुत उदास होता है, बहुत नाराज होता है, बहुत सैड होता है और उसकी वाइफ रो रही होती है। उस मॉन्स्टर को बचा नहीं पता और मॉन्स्टर को क्यों बचाना चाहता था, इस चीज का मकसद कुछ ही देर में हमें क्लियर होने लगेगा। अब कहानी एकदम से एक साल बाद की दिखाई जाती है। यहाँ पर हम अपने मेन कैरेक्टर van Helsing को देखते हैं, जो कि एक मॉन्स्टर स्लेयर है, यानी कि मॉन्स्टर्स को पकड़ता है और उन्हें मारता है। और यहाँ पर Van Helsing एक मॉन्स्टर को पकड़ने के लिए आया होता है, लेकिन वो मॉन्स्टर उस पर अटैक करता है। Van Helsing भी उससे लड़ता है। खैर लड़ाई के आखिर में वो मॉन्स्टर बिल्डिंग से गिर के नीचे मारा जाता है और उसको मारने के बाद ये अपने मूल के एक चर्च में वापस आ जाता है। यहाँ पर यह प्रिस्ट से मिलता है, यानी कि पादरी से मिलता है। यह पादरी एक ऐसे ऑब्जेक्टिव पर कम कर रहे होते हैं जिनका मकसद शैतानों को मारना है और Van Helsing इन्हीं के लिए काम कर रहा होता है। ये प्रीस्ट बेसिकली Van Helsing को बताता है कि ट्रांसिल्वेनिया में मौजूद ड्रैकुला को तुम्हारा मारना नेक्स्ट मिशन है और ये ड्रैकुला बेसिकली तमाम शैतानों का बादशाह है, उनका राजा है। इसके अलावा प्रीस्ट ये भी बताता है कि एक लड़की एना और उसका भाई ट्रांसिल्वेनिया में ड्रैकुला को मरने की हर वक्त कोशिश करते रहते हैं, लेकिन वो बहुत बहादुर है, बहुत खतरनाक है, इन लोगों की एफर्ट्स काफी नहीं है, तुम्हें जाके उनकी हेल्प करनी पड़ेगी। और इस लड़की एना का खानदान पिछले 400 साल से ड्रैकुला के खिलाफ लड़ रहे हैं उसको मारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कामयाब नहीं हुए और अब इनके खानदान में सिर्फ एना और उसका भाई ही रह गया है। Van Helsing इस ऑब्जेक्टिव को सिलेक्ट कर लेता है और वो इस मिशन के लिए मान जाता है। यहाँ पर Van Helsing एक दूसरे प्रीस्ट से मिलता है जो कि उसे डिफरेंट हथियार देता है, डिफरेंट वेपन्स देता है, जिसमें Van Helsing को सबसे ज्यादा अच्छी एक क्रॉस वो लगती है। एक तीर की तरह Van Helsing आखिरकार उसे भी माना कर अपने साथ ले जाने के लिए तैयार कर लेता है। यानी अब सफर में Van Helsing और यह जूनियर प्रीस्ट दोनों जाएंगे। दूसरी तरफ आना और उसका भाई जो कि ड्रैकुला के दुश्मन होते हैं, वो यहाँ पर एक वेयर वुल्फ को पकड़ने के लिए ट्रैप बिछाते हैं, यानी कि एक भेड़ियों को पकड़ रहे हैं, लेकिन काफी लड़ाई के बावजूद भी वो उसमें कामयाब नहीं होते। वो काफी कोशिश तो करते हैं, लेकिन जब वो भेड़िया एन को मरने लगता है तो उसका भाई उसे हटा के उस वुल्फ का शिकार करने लगता है, लेकिन वो भेड़िया उसको ऊपर जंप लगता है और वो भेड़िया और एना का भाई पानी में जाकर गिर जाते हैं। और यहाँ पर एना बहुत उदास हो जाती है, रोने लगती है, क्योंकि ऐसा दिखाया जाता है जैसे कि उसका भाई मारा गया है। कुछ दिन बाद Van Helsing ट्रांसिल्वेनिया में पहुंच जाता है। यहाँ पर गांव वाले इसको पसंद नहीं करते, लेकिन उतनी ही देर में ड्रैकुला के तीनों वाइफ्स इस गांव पर अटैक कर देती, क्योंकि यहाँ पर एना भी मौजूद होती है और ड्रैकुला की वाइफ्स एना को पढ़कर उसका खून पीना चाहती हैं। यह सब देखते हुए Van Helsing भी इन ड्रैकुला वाइफ से लड़ने लगता है। यहाँ पर बेस्ट फाइटिंग सीन दिखाए गए हैं। Van Helsing के लिए उनको मारना इतना आसान नहीं था, लेकिन आखिरकार वो अपनी क्रॉसबो से एक वाइफ को तीर मार देता है, जिसकी वजह से एक वाइफ वहीं पर मर जाती है, जिसको देखकर बाकी दो वाइफ डर जाती है और वहां से भाग जाती है। जब एना देखती है कि ड्रैकुला की वाइफ ने उसके गांव वालों पर अटैक किया तो उसका इरादा और भी पक्का हो जाता है और वो ड्रैकुला को अकेले ही मरने जा रही होती है। Van Helsing स्मार्ट था, उसे पता था कि ये अगर गई तो की जान को खतरा होगा और वो उसको वहीं पर बेहोश कर देता है ताकि उसको प्रोटेक्ट किया जा सके। एना जब बेहोशी से जगती है तो वहां पर वो एक भेड़ियों को देखती है जो उसे पर अटैक कर देता है और यहीं पर हमें रिवील होता है कि वो भेड़िया और कोई नहीं उसी का भाई था, क्योंकि स्टोरी में जब हम थोड़ा सा पीछे जाते हैं तो वो भेड़िया जो उसके भाई पर जिसने अटैक किया था वो इसको पहाड़ से नीचे गिरते हुए काट लेता है। अब क्योंकि वो एक वेयर वुल्फ था और वेयर वुल्फ की निशानी ये होती है, वो जिसको काटता है वह इंसान भी वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि आधा इंसान और आधा भेड़िया। अब एना का भाई आधा इंसान और आधा भेड़िया बन चुका है और वो एना को बताता है कि वो ड्रैकुला की सीक्रेट्स के बारे में जानता है कि वो क्या करने वाला है और सिर्फ उसी के पास मेरा इलाज है जिसकी वजह से मैं ड्रैकुला के काबू में हूँ। इतनी देर में van Helsing वहां आ जाता है और उसे मरने की कोशिश करता है, लेकिन एना का भाई दोबारा से भेड़िया बन जाता है और वो वहां से भाग जाता है। ये दोनों एन के भाई का पीछा करके एक ऐसी जगह पर पहुंचने हैं जहां पर ड्रैकुला का सीक्रेट रिवील हो जाता है कि वहां पर बहुत ज्यादा एग्स है, जिसकी मदद से ड्रैकुला अपने हजारों लाखों ऑफ स्प्रिंग्स पैदा करना चाहता है, यानी कि अपने बच्चे पैदा करना चाहता है ताकि उसकी आर्मी बढ़ सके, उसकी जनरेशन बढ़ सके और इस मकसद के लिए उसे बहुत ज्यादा हाई एनर्जी चाहिए ताकि वो बच्चे पैदा हो सके। एना के भाई को ड्रैकुला ने अपने काबू में किया हुआ ताकि उसकी बॉडी की एनर्जी से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सके और वो कुछ बच्चों को जिंदा भी कर लेता है और ये बच्चे जिंदा होते ही गांव की तरफ जाते हैं ताकि लोगों का खून पी सके। दूसरी तरफ यहाँ पर फर्स्ट टाइम van Helsing और ड्रैकुला का आमना सामना होता है, लेकिन Van Helsing मौका देखकर एना को ड्रैकुला ने बेसिकली एना के भाई को अपने एक्सपेरिमेंट के लिए इस्तेमाल किया होता है, क्योंकि उसके अंदर भेड़िए यानी वेयर वुल्फ की भी ताकत है, लेकिन यह ताकत इतनी काफी नहीं होती ड्रैकुला के लाखों बच्चों को वो पैदा कर सके और ड्रैकुला का एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता है, बल्कि जो थोड़े बहुत बच्चे उसके निकले भी हुए थे वो भी वहीं पर मर जाते हैं और एक बार फिर से ड्रैकुला को हार का मुंह देखना पड़ता है। Van Helsing और एना भागते हुए एक विंडमिल की तरफ आ जाते हैं। ये वही विंडमिल थी जो शुरू में दिखाएंगे थी वर्टिकल बार, जहां पर मॉन्स्टर वो डॉक्टर मरे थे। अब जब ये दोनों अंदर आते हैं तो देखते हैं कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है। वो मॉन्स्टर उन्हें कहता है कि मुझे मार दो, क्योंकि अगर मुझे छोड़ा गया और मैं ड्रैकुला के हाथ लग गया वो मेरे जरिए अपने बच्चे जिंदा कर लेगा और सिर्फ एक मैं ही ऐसा सोर्स हूँ जिसकी वजह से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सकता है, क्योंकि मेरे अंदर इतनी पावर और एनर्जी है। ये ड्रैकुला मेरे अलावा किसी भी और तरीके से अपने बच्चों को जिंदा नहीं कर सकता, तो मुझे मार दो। लेकिन Van Helsing उसे नहीं मारता क्योंकि वो ऑब्जर्व करता है कि यह एक अच्छा मॉन्स्टर है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता और यह अभी।
भी सेड है क्योंकि इसके फादर को यानी कि उसे साइंटिस्ट को मार दिया गया था और ये मास्टर उसे अभी भी मिस करता है। इनकी सब बातें वेयर वुल्फ भी सुन रहा होता है, यानी कि एना का भाई ड्रैकुला के लिए काम कर रहा है, तो वो ये सारी बातें जाकर ड्रैकुला को बता देता है कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है, तुम उसे मॉन्स्टर की हेल्प से अपने बच्चों को जिंदा कर सकते हो, लेकिन मुझे ठीक करने का क्योर तुम्हें देना होगा ताकि मैं फिर से इंसान बन सकूं। दूसरी तरफ एना मॉन्स्टर को मारना चाह रही होती है, लेकिन van Helsing उसको रोक देता है। वो कहता है कि मैं इसे अपने मुल्क लेकर जाऊंगा जहां पर यह सेफ रहेगा और ड्रैकुला इसको अपने एक्सपेरिमेंट के लिए कभी भी इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। और ये सब लोग उसे मॉन्स्टर को एक करेज में बिठाकर चलने लगते हैं। रास्ते में जाते हुए ड्रैकुला की दो वाइफ इन सब पर अटैक कर देते हैं। यह बहुत लड़ते हैं, लेकिन इन्हें पहले से मालूम था कि हम पर रास्ते पर अटैक हो सकता है, इसलिए इन्होंने एक ट्रैप भी बिछाया होता है और इसी ट्रैप में आकर ड्रैकुला की एक दूसरी वाइफ भी मारी जाती है। और इसी वक्त एना का भाई वेयर वोल्फ भी इन पर अटैक कर देता है। Van Helsing लड़ाई में उसे मार तो देता है, लेकिन वो उसे काट लेता है। और देखते ही देखते ड्रैकुला की तीसरी वाइफ एना को उठाकर उड़ जाती है और वो कहती है कि अगर तुम्हें एना चाहिए तो इस मॉन्स्टर को तुम्हें हमारे हवाले करना होगा। Van Helsing इसके लिए तैयार हो जाता है और वो कहते हैं कि ठीक है, हम सौदा ऐसी जगह पर करेंगे जहां पर बहुत ज्यादा लोग होंगे। अब ये एक फेस्टिवल में पहुंच जाते हैं जहां पर इनकी डील होनी थी और यहाँ आने से पहले Van Helsing उसे मॉन्स्टर को कहीं छुपा कर आता है ताकि वो सेफ रहे। इस फेस्टिवल के अंदर Van Helsing काफी मुश्किल के बाद एना को यहाँ से बचाकर भागकर ले जाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला का असिस्टेंट मॉन्स्टर को पढ़कर उधर ले आता है। हालांकि Van Helsing ने तो उसको छुपा दिया था, लेकिन किसी तरह वो लोग उसको ढूंढ लेते हैं और वो उसको पकड़ कर ले आते हैं। उसे मॉन्स्टर को बोट पर बिठाकर लेकर जा रहे होते हैं। Van Helsing उनका पीछा करता है, लेकिन वो नाकामयाब रहता है, यानी कि उसको सक्सेस नहीं मिलती। और यहाँ पर Van Helsing पर भेड़िया हावी होने लगता है, उसके आसार नजर आने लगते हैं, उसके सिम्टम्स नजर आने लगते हैं, लेकिन वो अभी मुकम्मल तौर पर भेड़िया नहीं बना होता। क्योंकि वेयर वोल्फ बनने के लिए यानी भेड़िया करने के लिए चांद का होना जरूरी है, चांदनी रात का। और अभी चांद उतना नहीं निकाला होता, लेकिन दो ही दिन में फुल मून है, यानी कि चौधरी का चांद, और वो मुकम्मल तौर पर भेड़िया उसे दिन बन जाएगा। इसके बाद ये सब लोग एना के महल में आ जाते हैं, जहां पर वो एक दीवार को देखते हैं। है ना इन सबको बताती है कि हमारे आंसेस्टर्स इस दीवार को बार बार देखा करते द शायद ड्रैकुला तक पहुंचने का ये कोई सीक्रेट या खुफिया रास्ता है। Van Helsing उस दीवार को देख रहा होता है और नीचे देखता है कि एक उसका कवर फटा हुआ है। उसको देखकर उसे ख्याल आता है कि जब मैं अपने मुल्क से निकल रहा था तब सीनियर प्राइस ने उसे कागज का टुकड़ा दिया था। उस कागज के टुकड़े को उसे दरवाजे पर लगता है तो वो दरवाजा खुल जाता है और वो सीधा ड्रैकुला के महल में इंटर हो जाते हैं। यहाँ पर वह ड्रैकुला के असिस्टेंट को पकड़ लेते हैं और मॉन्स्टर को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वह नाकाम रहते हैं। मॉन्स्टर यहाँ पर जाते जाते बताता है कि Van Helsing तुम्हारे भेड़िए बनने का इलाज सिर्फ ड्रैकुला के पास है। उसके पास एक ऐसा वेनम है जो तुमने हासिल कर लिया और खुद को लगा लिया तो तुम इंसान बन जाओगे और तुम कभी भेड़िया नहीं बनोगे। पर वो वेनम ड्रैकुला ने अपने पास इसलिए रखा हुआ है क्योंकि उसको सिर्फ भेड़िया ही मार सकता है, इसीलिए ड्रैकुला ने वो इलाज संभल कर रखा हुआ है ताकि कोई भेड़िया उसे पर अटैक करने आए तो वो उसको इंजेक्शन लगाकर दोबारा से इंसान बना दे। इसलिए सेफ साइट के लिए ड्रैकुला ने वो इलाज अपने पास रखा हुआ है। इसके बाद Van Helsing जाता है मॉन्स्टर को ढूंढने के लिए। जब के के एना और वो जूनियर प्राइस उस इंजेक्शन को ढूंढने जाते हैं जिसमें Van Helsing का इलाज है, उन्हें वो इंजेक्शन तो मिल जाता है, लेकिन ड्रैकुला का असिस्टेंट उन्हें वहां पर बंद करके भाग जाता है। यहाँ पर ड्रैकुला की तीसरी वाइफ भी आ जाती है जो इन पर अटैक करती है, लेकिन एना और वो जूनियर प्रीस्ट इसका मुकाबला करते हुए वहां से भाग जाते हैं। लेकिन ड्रैकुला की वाइफ इतनी आसानी से इनका पीछा नहीं छोड़ती और इन सब के दरमियान लड़ाई जारी रहती है। जबकि दूसरी तरफ मॉन्स्टर पर एक एक्सपेरिमेंट हो रहा होता है ताकि ड्रैकुला के बच्चों को जगाया जा सके, दोबारा से जिंदा किया जा सके। यहाँ पर Van Helsing मॉन्स्टर को छुड़ाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला की नजर उस पर पड़ जाती है और वो Van Helsing को नीचे गिरा देता है। दूसरी तरफ वो मॉन्स्टर एक बिजली के झटका से आजाद हो जाता है और वो नीचे गिरने लगता है और हम सीधा जाकर ड्रैकुला की वाइफ के ऊपर जाकर गिरता है जो कि एना को तकरीबन मारने ही वाली थी। मॉन्स्टर के ऊपर गिरने से इसकी तीसरी वाइफ भी मारी जाती है। आज पूरे चांद की रात है और Van Helsing एक इंसान से एक वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि भेड़िया बन जाता है, जो दिखने में काफी डरावना और बहुत ताकतवर है। Van Helsing भेड़िया की शक्ल में ड्रैकुला से लड़ने लगता है। ड्रैकुला भी अपने वैम्पायर की मुकम्मल ताकत में है, ये दोनों आपस में काफी देर लड़ते हैं। कभी तो ड्रेकुला Van Helsing को मार रहा होता है तो कभी Van Helsing ड्रेकुला को, लेकिन आखिरकार Van Helsing उसकी गर्दन पर काट देता है, जिसकी वजह से ड्रैकुला वहीं पर मारा जाता है। और उसके मरते ही ड्रैकुला के जितने बच्चे थे जिनको वो जिंदा करना चाहता था वो सारे भी मर जाते हैं। एना देखती है कि Van Helsing भेड़िया बन चुका है, क्योंकि एना के पास वो इंजेक्शन था जिसे वो उसे ठीक कर सकती थी, तो वह उसे लगाने की कोशिश करती है। लेकिन Van Helsing समझता है कि उसके लिए कोई खतरा है और गलती से यह भेड़िया एना पर हमला कर देता है। एना वहीं पर मार जाती है, यानी कि एना को Van Helsing ने ही मार दिया, लेकिन मरते मरते एना ने वो इंजेक्शन लगा दिया था, जिसकी वजह से थोड़ी देर में Van Helsing दोबारा से इंसान बनता है और अपनी गलती पे बहुत पछताते हैं। एना को पकड़ के बहुत रोता है, उसने ये क्या कर दिया, ये एक सैड मोमेंट है। इसके बाद यह सब समंदर के किनारे जाते हैं और एना की डेड बॉडी को आग लगा देते हैं और उसी की थोड़ी देर बाद Van Helsing आसमान की तरफ देखते हैं, जहां पे बादलों में उसे एना दिखाई देती है जो कि मुस्कुरा रही होती है, बहुत खुश लग रही होती है। और Van Helsing भी उसको देखकर मुस्कुराता है, जैसे कि एना को सब कुछ मिल गया हो, जैसे वो अपने पेरेंट्स के साथ जाकर मिल गई हो। और यहीं पे Van Helsing की स्माइल के साथ यह मूवी भी एंड हो जाती है। Thank you for watching.
जितनी देर रहना चाहो रहो, इगोर को पकड़ने आए थे, इगोर ने तुम्हें पकड़ लिया।
आगे बढ़ो, उठाओ इसे।
नहीं, तुम आगे बढ़ो और उठाओ। बुजुर्गों ने सिखाया है कि बेटा कुछ भी करना, लड़कियों की कोई बात कभी मत मानना।
कहीं डर तो नहीं गए?
नहीं।
तब तो मुझे कुछ ज्यादा ही कोशिश करनी होगी।
देखा, तुम्हारी बात मानी होती तो।
उठाओ उसे, उठाओ उसे।
ओ, ओ, कर,
जल्दी करो, जल्दी करो। जाओ, जाओ।
जब तक जाने को ना कहो नहीं जा सकती। भाग जाओ कार्ल, जाओ देखो, अपनी आखिरी सांसें गिनना शुरू करो आना।
यहाँ क्या कर रहे हो? अपना इलाज तलाशो।
मेरे दोस्त मेरे लिए इलाज ढूंढ रहे हैं।
दोस्त,
हाँ दोस्त, तुम्हें चाहिए क्या? थोड़ी तकलीफ होगी तुम्हें।
दर्द सहने की आदत पड़ गई है मुझे।
इससे पता चलता है तुम जिंदा हो।
तो यह कहानी शुरू होती जहां पर हम एक डॉक्टर को देखते हैं जो कि ड्रैकुला की हेल्प से एक मरी हुई लाश को जिंदा करता है, यानी कि इसको जिंदा करने में डॉक्टर की साइंस और ड्रैकुला की मैजिकल पावर्स हैं। यह जिंदा होने वाला आदमी बिल्कुल एक मॉन्स्टर है। दूसरी तरफ उस लोकल गांव के लोगों को पता चलता है कि डॉक्टर कुछ ऐसा कर रहा है, इसलिए वो सब लोग उस डॉक्टर और उस मॉन्स्टर को मारने के लिए उस किले की तरफ जा रहे होते हैं। अंदर की तरफ डॉक्टर बहुत खुश होता है कि उसने बहुत अच्छी चीज इन्वेंट की है, लेकिन ड्रैकुला बताता है कि वो उसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करेगा, यानी कि अपने ऑब्जेक्टिव्स के लिए इस्तेमाल करेगा जो कि बहुत खतरनाक होने वाले हैं। इस चीज को देखते हुए डॉक्टर ड्रैकुला को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ड्रैकुला रुकने वाला नहीं था और वो उस डॉक्टर को मार देता है और उसी वक्त वो मॉन्स्टर भी उठ जाता है और अपने बनाने वाले डॉक्टर को उठाकर उस किले से बाहर भागने लगता है और बाहर भागते भागते वो मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर एक विंडमिल के अंदर चला जाता है। अब हम डॉक्टर के असिस्टेंट को भी देखते हैं जो कि बेसिकली ड्रैकुला से मिला होता है। वो तमाम लोगों को बताता है कि वह मॉन्स्टर डॉक्टर को लेकर उस विंडमिल में गया है, तुम लोग उधर जाओ, और वह सब लोग उसे विंडमिल की तरफ बढ़ने लग जाते हैं। ये सब गांव के लोग उस विंडमिल को आग लगा देते हैं।
जिसकी वजह से वो मॉन्स्टर और डॉक्टर वहीं पर मर जाते हैं। और इतनी ही देर में ड्रैकुला अपने उड़ने वाली फॉर्म में आ जाता है, यानी कि ड्रैकुला उड़ भी सकता है। और इसी के साथ इसकी तीन वाइफ होती हैं, वो उसी जगह पर आ जाती है जहां पर वो मॉन्स्टर मरा होता है। ड्रैकुला बहुत उदास होता है, बहुत नाराज होता है, बहुत सैड होता है और उसकी वाइफ रो रही होती है। उस मॉन्स्टर को बचा नहीं पता और मॉन्स्टर को क्यों बचाना चाहता था, इस चीज का मकसद कुछ ही देर में हमें क्लियर होने लगेगा। अब कहानी एकदम से एक साल बाद की दिखाई जाती है। यहाँ पर हम अपने मेन कैरेक्टर van Helsing को देखते हैं, जो कि एक मॉन्स्टर स्लेयर है, यानी कि मॉन्स्टर्स को पकड़ता है और उन्हें मारता है। और यहाँ पर van Helsing एक मॉन्स्टर को पकड़ने के लिए आया होता है, लेकिन वो मॉन्स्टर उस पर अटैक करता है। Van Helsing भी उससे लड़ता है। खैर लड़ाई के आखिर में वो मॉन्स्टर बिल्डिंग से गिर के नीचे मारा जाता है और उसको मारने के बाद ये अपने मूल के एक चर्च में वापस आ जाता है। यहाँ पर यह प्रिस्ट से मिलता है, यानी कि पादरी से मिलता है। यह पादरी एक ऐसे ऑब्जेक्टिव पर कम कर रहे होते हैं जिनका मकसद शैतानों को मारना है और Van Helsing इन्हीं के लिए काम कर रहा होता है। ये प्रीस्ट बेसिकली Van Helsing को बताता है कि ट्रांसिल्वेनिया में मौजूद ड्रैकुला को तुम्हारा मारना नेक्स्ट मिशन है और ये ड्रैकुला बेसिकली तमाम शैतानों का बादशाह है, उनका राजा है। इसके अलावा प्रीस्ट ये भी बताता है कि एक लड़की एना और उसका भाई ट्रांसिल्वेनिया में ड्रैकुला को मरने की हर वक्त कोशिश करते रहते हैं, लेकिन वो बहुत बहादुर है, बहुत खतरनाक है, इन लोगों की एफर्ट्स काफी नहीं है, तुम्हें जाके उनकी हेल्प करनी पड़ेगी। और इस लड़की एना का खानदान पिछले 400 साल से ड्रैकुला के खिलाफ लड़ रहे हैं, उसको मारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कामयाब नहीं हुए और अब इनके खानदान में सिर्फ एना और उसका भाई ही रह गया है। Van Helsing इस ऑब्जेक्टिव को सिलेक्ट कर लेता है और वो इस मिशन के लिए मान जाता है। यहाँ पर Van Helsing एक दूसरे प्रीस्ट से मिलता है जो कि उसे डिफरेंट हथियार देता है, डिफरेंट वेपन्स देता है, जिसमें Van Helsing को सबसे ज्यादा अच्छी एक क्रॉस वो लगती है। एक तीर की तरह Van Helsing आखिरकार उसे भी माना कर अपने साथ ले जाने के लिए तैयार कर लेता है। यानी अब सफर में Van Helsing और यह जूनियर प्रीस्ट दोनों जाएंगे। दूसरी तरफ आना और उसका भाई जो कि ड्रैकुला के दुश्मन होते हैं, वो यहाँ पर एक वेयर वुल्फ को पकड़ने के लिए ट्रैप बिछाते हैं, यानी कि एक भेड़ियों को पकड़ रहे हैं, लेकिन काफी लड़ाई के बावजूद भी वो उसमें कामयाब नहीं होते। वो काफी कोशिश तो करते हैं, लेकिन जब वो भेड़िया एन को मरने लगता है तो उसका भाई उसे हटा के उस वुल्फ का शिकार करने लगता है, लेकिन वो भेड़िया उसको ऊपर जंप लगता है और वो भेड़िया और एना का भाई पानी में जाकर गिर जाते हैं।
और यहाँ पर एना बहुत उदास हो जाती है, रोने लगती है क्योंकि ऐसा दिखाया जाता है जैसे कि उसका भाई मारा गया है। कुछ दिन बाद van Helsing ट्रांसल्वेनिया में पहुंच जाता है। यहाँ पर गांव वाले इसको पसंद नहीं करते, लेकिन उतनी ही देर में ड्रैकुला के तीनों वाइफ्स इस गांव पर अटैक कर देती क्योंकि यहाँ पर एना भी मौजूद होती है और ड्रैकुला की वाइफ्स एना को पढ़कर उसका खून पीना चाहती हैं। यह सब देखते हुए van Helsing भी इन ड्रैकुला वाइफ से लड़ने लगता है। यहाँ पर बेस्ट फाइटिंग सीन दिखाए गए हैं। Van Helsing के लिए उनको मारना इतना आसान नहीं था, लेकिन आखिरकार वो अपनी क्रॉसबो से एक वाइफ को तीर मार देता है, जिसकी वजह से एक वाइफ वहीं पर मर जाती है, जिसको देखकर बाकी दो वाइफ डर जाती है और वहां से भाग जाती है। जब एना देखती है कि ड्रैकुला की वाइफ ने उसके गांव वालों पर अटैक किया तो उसका इरादा और भी पक्का हो जाता है और वो ड्रैकुला को अकेले ही मरने जा रही होती है। Van Helsing स्मार्ट था, उसे पता था कि ये अगर गई तो की जान को खतरा होगा और वो उसको वहीं पर बेहोश कर देता है ताकि उसको प्रोटेक्ट किया जा सके। एना जब बेहोशी से जगती है तो वहां पर वो एक भेड़ियों को देखती है जो उसे पर अटैक कर देता है और यहीं पर हमें रिवील होता है कि वो भेड़िया और कोई नहीं उसी का भाई था, क्योंकि स्टोरी में जब हम थोड़ा सा पीछे जाते हैं तो वो भेड़िया जो उसके भाई पर जिसने अटैक किया था वो इसको पहाड़ से नीचे गिरते हुए काट लेता है। अब क्योंकि वो एक वेयर वुल्फ था और वेयर वुल्फ की निशानी ये होती है, वो जिसको काटता है वह इंसान भी वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि आधा इंसान और आधा भेड़िया। अब एना का भाई आधा इंसान और आधा भेड़िया बन चुका है और वो एना को बताता है कि वो ड्रैकुला की सीक्रेट्स के बारे में जानता है कि वो क्या करने वाला है और सिर्फ उसी के पास मेरा इलाज है, जिसकी वजह से मैं ड्रैकुला के काबू में हूँ। इतनी देर में van Helsing वहां आ जाता है और उसे मरने की कोशिश करता है, लेकिन एना का भाई दोबारा से भेड़िया बन जाता है और वो वहां से भाग जाता है। ये दोनों एन के भाई का पीछा करके एक ऐसी जगह पर पहुंचने हैं जहां पर ड्रैकुला का सीक्रेट रिवील हो जाता है कि वहां पर बहुत ज्यादा एग्स है, जिसकी मदद से ड्रैकुला अपने हजारों लाखों ऑफ स्प्रिंग्स पैदा करना चाहता है, यानी कि अपने बच्चे पैदा करना चाहता है ताकि उसकी आर्मी बढ़ सके, उसकी जनरेशन बढ़ सके और इस मकसद के लिए उसे बहुत ज्यादा हाई एनर्जी चाहिए ताकि वो बच्चे पैदा हो सके। एना के भाई को ड्रैकुला ने अपने काबू में।
किया हुआ ताकि उसकी बॉडी की एनर्जी से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सके और वो कुछ बच्चों को जिंदा भी कर लेता है। और ये बच्चे जिंदा होते ही गांव की तरफ जाते हैं ताकि लोगों का खून पी सके। दूसरी तरफ यहाँ पर फर्स्ट टाइम van Helsing और ड्रैकुला का आमना सामना होता है, लेकिन Van Helsing मौका देखकर एना को ड्रैकुला ने बेसिकली एना के भाई को अपने एक्सपेरिमेंट के लिए इस्तेमाल किया होता है, क्योंकि उसके अंदर भेड़िए यानी वेयर वुल्फ की भी ताकत है, लेकिन यह ताकत इतनी काफी नहीं होती ड्रैकुला के लाखों बच्चों को वो पैदा कर सके और ड्रैकुला का एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता है। बल्कि जो थोड़े बहुत बच्चे उसके निकले भी हुए थे वो भी वहीं पर मर जाते हैं और एक बार फिर से ड्रैकुला को हार का मुंह देखना पड़ता है। Van Helsing और एना भागते हुए एक विंडमिल की तरफ आ जाते हैं। ये वही विंडमिल थी जो शुरू में दिखाएंगे थी वर्टिकल बार, जहां पर मॉन्स्टर वो डॉक्टर मरे थे। अब जब ये दोनों अंदर आते हैं तो देखते हैं कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है। वो मॉन्स्टर उन्हें कहता है कि मुझे मार दो, क्योंकि अगर मुझे छोड़ा गया और मैं ड्रैकुला के हाथ लग गया वो मेरे जरिए अपने बच्चे जिंदा कर लेगा और सिर्फ एक मैं ही ऐसा सोर्स हूँ जिसकी वजह से वो अपने बच्चों को जिंदा कर सकता है, क्योंकि मेरे अंदर इतनी पावर और एनर्जी है। ये ड्रैकुला मेरे अलावा किसी भी और तरीके से अपने बच्चों को जिंदा नहीं कर सकता, तो मुझे मार दो। लेकिन Van Helsing उसे नहीं मारता क्योंकि वो ऑब्जर्व करता है कि यह एक अच्छा मॉन्स्टर है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता और यह अभी भी सेड है क्योंकि इसके फादर को यानी कि उसे साइंटिस्ट को मार दिया गया था और ये मास्टर उसे अभी भी मिस करता है। इनकी सब बातें वेयर वुल्फ भी सुन रहा होता है, यानी कि एना का भाई ड्रैकुला के लिए काम कर रहा है, तो वो ये सारी बातें जाकर ड्रैकुला को बता देता है कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है, तुम उसे मॉन्स्टर की हेल्प से अपने बच्चों को जिंदा कर सकते हो, लेकिन मुझे ठीक करने का क्योर तुम्हें देना होगा ताकि मैं फिर से इंसान बन सकूं। दूसरी तरफ एना मॉन्स्टर को मारना चाह रही होती है, लेकिन Van Helsing उसको रोक देता है। वो कहता है कि मैं इसे अपने मुल्क लेकर जाऊंगा जहां पर यह सेफ रहेगा और ड्रैकुला इसको अपने एक्सपेरिमेंट के लिए कभी भी इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। और ये सब लोग उसे मॉन्स्टर को एक करेज में बिठाकर चलने लगते हैं। रास्ते में जाते हुए ड्रैकुला की दो वाइफ इन सब पर अटैक कर देते हैं। यह बहुत लड़ते हैं, लेकिन इन्हें पहले से मालूम था कि हम पर रास्ते पर अटैक हो सकता है, इसलिए इन्होंने एक ट्रैप भी बिछाया होता है और इसी ट्रैप में आकर ड्रैकुला की एक दूसरी वाइफ भी मारी जाती है। और इसी वक्त एना का भाई वेयर वोल्फ भी इन पर अटैक कर देता है। Van Helsing लड़ाई में उसे मार तो देता है, लेकिन वो उसे काट लेता है।
और देखते ही देखते ड्रैकुला की तीसरी वाइफ एना को उठाकर उड़ जाती है और वो कहती है कि अगर तुम्हें एना चाहिए तो इस मॉन्स्टर को तुम्हें हमारे हवाले करना होगा। Van Helsing इसके लिए तैयार हो जाता है और वो कहते हैं कि ठीक है, हम सौदा ऐसी जगह पर करेंगे जहां पर बहुत ज्यादा लोग होंगे। अब ये एक फेस्टिवल में पहुंच जाते हैं जहां पर इनकी डील होनी थी और यहाँ आने से पहले Van Helsing उसे मॉन्स्टर को कहीं छुपा कर आता है ताकि वो सेफ रहे। इस फेस्टिवल के अंदर Van Helsing काफी मुश्किल के बाद एना को यहाँ से बचाकर भागकर ले जाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला का असिस्टेंट मॉन्स्टर को पढ़कर उधर ले आता है। हालांकि Van Helsing ने तो उसको छुपा दिया था, लेकिन किसी तरह वो लोग उसको ढूंढ लेते हैं और वो उसको पकड़ कर ले आते हैं। उसे मॉन्स्टर को बोट पर बिठाकर लेकर जा रहे होते हैं। Van Helsing उनका पीछा करता है लेकिन वो नाकामयाब रहता है, यानी कि उसको सक्सेस नहीं मिलती। और यहाँ पर Van Helsing पर भेड़िया हावी होने लगता है, उसके आसार नजर आने लगते हैं, उसके सिम्टम्स नजर आने लगते हैं, लेकिन वो अभी मुकम्मल तौर पर भेड़िया नहीं बना होता। क्योंकि वेयर वोल्फ बनने के लिए यानी भेड़िया करने के लिए चांद का होना जरूरी है, चांदनी रात का। और अभी चांद उतना नहीं निकाला होता, लेकिन दो ही दिन में फुल मून है, यानी कि चौधरी का चांद, और वो मुकम्मल तौर पर भेड़िया उसे दिन बन जाएगा। इसके बाद ये सब लोग एना के महल में आ जाते हैं, जहां पर वो एक दीवार को देखते हैं। है ना इन सबको बताती है कि हमारे आंसेस्टर्स इस दीवार को बार बार देखा करते द शायद ड्रैकुला तक पहुंचने का ये कोई सीक्रेट या खुफिया रास्ता है। Van Helsing उस दीवार को देख रहा होता है और नीचे देखता है कि एक उसका कवर फटा हुआ है। उसको देखकर उसे ख्याल आता है कि जब मैं अपने मुल्क से निकल रहा था तब सीनियर प्राइस ने उसे कागज का टुकड़ा दिया था। उस कागज के टुकड़े को उसे दरवाजे पर लगता है तो वो दरवाजा खुल जाता है और वो सीधा ड्रैकुला के महल में इंटर हो जाते हैं। यहाँ पर वह ड्रैकुला के असिस्टेंट को पकड़ लेते हैं और मॉन्स्टर को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वह नाकाम रहते हैं। मॉन्स्टर यहाँ पर जाते जाते बताता है कि Van Helsing तुम्हारे भेड़िए बनने का इलाज सिर्फ ड्रैकुला के पास है। उसके पास एक ऐसा वेनम है जो तुमने हासिल कर लिया और खुद को लगा लिया तो तुम इंसान बन जाओगे और तुम कभी भेड़िया नहीं बनोगे। पर वो वेनम ड्रैकुला ने अपने पास इसलिए रखा हुआ है क्योंकि उसको सिर्फ भेड़िया ही मार सकता है, इसीलिए ड्रैकुला ने वो इलाज संभल कर रखा हुआ है ताकि कोई भेड़िया उसे पर अटैक करने आए तो वो उसको इंजेक्शन लगाकर दोबारा से इंसान बना दे। इसलिए सेफ साइट के लिए ड्रैकुला ने वो इलाज अपने पास रखा हुआ है। इसके बाद Van Helsing जाता है मॉन्स्टर को ढूंढने के लिए। जब के के एना और वो जूनियर प्राइस उस इंजेक्शन को ढूंढने जाते हैं जिसमें Van Helsing का इलाज है, उन्हें वो इंजेक्शन तो मिल जाता।
है, लेकिन ड्रैकुला का असिस्टेंट उन्हें वहां पर बंद करके भाग जाता है। यहाँ पर ड्रैकुला की तीसरी वाइफ भी आ जाती है जो इन पर अटैक करती है, लेकिन एना और वो जूनियर प्रीस्ट इसका मुकाबला करते हुए वहां से भाग जाते हैं। लेकिन ड्रैकुला की वाइफ इतनी आसानी से इनका पीछा नहीं छोड़ती और इन सब के दरमियान लड़ाई जारी रहती है, जबकि दूसरी तरफ मॉन्स्टर पर एक्सपेरिमेंट हो रहा होता है ताकि ड्रैकुला के बच्चों को जगाया जा सके, दोबारा से जिंदा किया जा सके। यहाँ पर van Helsing मॉन्स्टर को छुड़ाने ही वाला होता है कि ड्रैकुला की नजर उस पर पड़ जाती है और वो Van Helsing को नीचे गिरा देता है। दूसरी तरफ वो मॉन्स्टर एक बिजली के झटका से आजाद हो जाता है और वो नीचे गिरने लगता है और हम सीधा जाकर ड्रैकुला की वाइफ के ऊपर जाकर गिरता है, जो कि एना को तकरीबन मारने ही वाली थी। मॉन्स्टर के ऊपर गिरने से इसकी तीसरी वाइफ भी मारी जाती है। आज पूरे चांद की रात है और Van Helsing एक इंसान से एक वेयर वुल्फ बन जाता है, यानी कि भेड़िया बन जाता है, जो दिखने में काफी डरावना और बहुत ताकतवर है। Van Helsing भेड़िया की शक्ल में ड्रैकुला से लड़ने लगता है। ड्रैकुला भी अपने वैम्पायर की मुकम्मल ताकत में है। ये दोनों आपस में काफी देर लड़ते हैं। कभी तो ड्रैकुला Van Helsing को मार रहा होता है तो कभी Van Helsing ड्रैकुला को, लेकिन आखिरकार Van Helsing उसकी गर्दन पर काट देता है, जिसकी वजह से ड्रैकुला वहीं पर मारा जाता है। और उसके मरते ही ड्रैकुला के जितने बच्चे थे जिनको वो जिंदा करना चाहता था वो सारे भी मर जाते हैं। एना देखती है कि Van Helsing भेड़िया बन चुका है, क्योंकि एना के पास वो इंजेक्शन था जिसे वो उसे ठीक कर सकती थी, तो वह उसे लगाने की कोशिश करती है। लेकिन Van Helsing समझता है कि उसके लिए कोई खतरा है और गलती से यह भेड़िया एना पर हमला कर देता है। एना वहीं पर मार जाती है, यानी कि एना को Van Helsing ने ही मार दिया, लेकिन मरते मरते एना ने वो इंजेक्शन लगा दिया था, जिसकी वजह से थोड़ी देर में Van Helsing दोबारा से इंसान बनता है और अपनी गलती पे बहुत पछताते हैं। एना को पकड़ के बहुत रोता है, उसने ये क्या कर दिया, ये एक सैड मोमेंट है। इसके बाद यह सब समंदर के किनारे जाते हैं और एना की डेड बॉडी को आग लगा देते हैं और उसी की थोड़ी देर बाद Van Helsing आसमान की तरफ देखते हैं, जहां पे बादलों में उसे एना दिखाई देती है, जो कि मुस्कुरा रही होती है, बहुत खुश लग रही होती है। और Van Helsing भी उसको देखकर मुस्कुराता है, जैसे कि एना को सब कुछ मिल गया हो, जैसे वो अपने पेरेंट्स के साथ जाकर मिल गई हो। और यहीं पे Van Helsing की स्माइल के साथ यह मूवी भी एंड हो जाती है। Thank you for watching.